Hello everyone, I welcome you all to YouTube channel English by Roshan. तो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं A to Z batch और A to Z batch के अंदर हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं Adjective. ठीक है, तो Adjective की तीन क्लासेस पहले हो चुकी हैं, आज चौथी क्लास है और आज की क्लास में मैं सारा का सारा जो है खत्म करा दूँगा जितना भी बच रहा है। तो अगर आप लोगों ने पहली की तीन क्लासेस नहीं देखी हैं तो पहले आप वो देख लो, क्योंकि आपको पता है हर क्लास के अंदर ऐसी चीजें होती है जो पिछली क्लास से क्या होती है, कनेक्टेड होती है। तो अगर आपने पिछली क्लासेस नहीं देख रखी हैं तो आपको बहुत सारी चीजें ऐसी होंगी जो मिस हो जाएँगी, जो आप मतलब यहाँ सर के ऊपर से भी जा सकती हैं। तो इसलिए पहले आप वो वाली क्लासेस देख लो, हो सकता है कि आपको बहुत कुछ समझ में आ भी जाए डायरेक्ट अगर आप आज की क्लास देख रहे हो, हो सकता है कुछ चीजें आपको समझ में ना भी आए। तो पहले आप, आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि पहले आप वो तीन क्लासेस जो है जाकर देख लो। ठीक है, आज हम शुरू करेंगे रूल नंबर थर्टीन से शुरू करते हैं। उसके बाद लास्ट क्लास के लास्ट में जब सारे के सारे रूल्स हो जाएँगे तो फिर फोर्टी क्वेश्चंस हैं प्रैक्टिस के लिए। ठीक है, वो भी मैं आपको प्रैक्टिस कराऊँगा, उसको अच्छे से मैं सॉल्व कराऊँगा। तो कॉपी पेन निकाल लो, चीजों को नोट करते हुए चलना है, बिल्कुल भी आलस में नहीं बैठना। आज का रूल जो है पहला देखो क्या है, These adjectives are always followed by to and not by than. ठीक है, सबसे पहले तो ये एडजेक्टिव्स क्या हैं देखते हैं। देखो, senior, junior, superior, inferior, prior, anterior, posterior, इनको हम बोलते हैं लैटिन एडजेक्टिव्स। ठीक है, आपको पता है इंग्लिश के ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जिनकी उत्पत्ति किससे हुई है, लैटिन भाषा से हुई है। तो ऐसे ही एडजेक्टिव्स हैं जो कि लैटिन भाषा से लिए गए हैं, बेसिकली लैटिन एडजेक्टिव्स हम इनको कहते हैं। तो आपको इनके बारे में याद क्या रखना है, देखो सबसे पहले इस पे आने से पहले एक छोटी सी चीज मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, देखो अगर मान लो एक Adjective है, जैसे मैंने बोला हॉट, मैं आपसे कहता हूँ उसका कंपैरेटिव बनाओ, ध्यान से सुनना जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं आपसे कहता हूँ उसका Adjective बनाओ, कंपैरेटिव बनाओ, तो आप कहोगे सर ये तो ईजी है, हॉट का कंपैरेटिव बन जाएगा हॉटर, पढ़ा रखा है मैंने आपको। ठीक है, अच्छी बात। मैंने आपसे कहा हैंडसम, हैंडसम ये भी Adjective है, मैं आपसे कहता हूं इसका कंपैरेटिव बनाओ, तो आप कहोगे सर ठीक है, ये जो हॉटर है ये सिंगल सिलेबल वाला Adjective है। अब सिंगल सिलेबल डबल सिलेबल क्या होता है मैंने आपको करा रखा है। सिलेबल का मतलब वॉवल साउंड, हॉटर एक ही वॉवल साउंड यूज हो रहा है इसके अंदर, लेकिन हैंडसम इसके अंदर दो वॉवल साउंड है, हैंडसम। ठीक है, तो कोई भी ऐसा Adjective जिसके अंदर एक से ज्यादा सिलेबल हम यूज करते हैं तो उसका कंपेरेटिव अगर आपको बनाना हो तो वहाँ पर अपन क्या करते हैं, मोर लगाते हैं, है ना, लिखते हैं ना मोर, तो ये बन जाएगा मोर हैंडसम। यानी कि मोर बेसिकली क्या करता है, Adjective को कंपेरेटिव बनाने में मदद करता है। Is that clear? इतना आपको समझ में आ गया? ठीक है, अब मैं आपसे कहता हूं हॉटर लिखा है मैंने, ठीक है, तो आप कहोगे सर ठीक है हॉटर तो कंपेरेटिव हो गया। फिर मैं कहता हूं इसके साथ अलग से मोर भी लिख दो, तो आप कहोगे सर ये तो गलत हो गया ना, ये मेन कॉन्सेप्ट है, समझो ध्यान से। आप कहोगे सर ये तो गलत हो गया, मैं आपसे पूछता हूं गलत क्यों हो गया? आप कहोगे सर जब हॉटर अपने आप में कंपेरेटिव बन गया तो अलग से मोर क्यों लगाया आपने? भाई यहाँ तो चलो हैंडसम कंपेरेटिव अपने आप को नहीं बना सकता, इसमें आर ई आर नहीं लगा सकते हम, जैसे इसमें हमने ई आर लगा दिया और टी को डबल कर दिया जो भी है, लेकिन इसमें तो नहीं लगा सकते, ये एक से ज्यादा सिलेबल वाला तो इसमें मोर लगा दिया। लेकिन सर हॉट का तो हॉटर बनता है ना, तो जब हॉटर अपने आप में कंपेरेटिव है तो अलग से मोर क्यों लगा रहे हो आप इसके अंदर? तो बस यही कॉन्सेप्ट ध्यान रखना, यानी कि गलत है ना ये, यहाँ पर मोर नहीं आएगा जब हॉटर अपने आप में कंपेरेटिव है। ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ऐसे मैं बोलूं स्मार्टर, स्मार्टर। तो स्मार्टर आपको पता है अपने आप में कंपैरेटिव है, तो अलग से मोर लगाना तो गलत हो जाएगा। ये कॉन्सेप्ट मैं आपको पढ़ा चुका हूँ पिछली क्ला, पिछली क्लासेस में। तो मोर स्मार्टर तो कहना गलत हो जाएगा ना, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बस वही कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ पर यूज किया, और जरा ध्यान से देखो कहने का मतलब अब क्या है मेरे, ठीक है। ये अगर आपको समझ में आया तो अब आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या समझा रहा हूँ। जितने भी एडजेक्टिव्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, senior, junior, superior, inferior, prior, exterior, sorry anterior, posterior, ये सारे के सारे लैटिन एडजेक्टिव्स हैं। और ये आप चाहो ना चाहो, मानो ना मानो, लेकिन ये सारे के सारे अपने आप में क्या है, ऑलरेडी कंपैरेटिव की फॉर्म में है। ऑलरेडी क्या है, कंपैरेटिव की फॉर्म में है। यानी कि अगर आपने इस एडजेक्टिव को यूज किया या इसको या इसको, किसी को भी यूज कर लो इसमें से, तो आप चाहो ना चाहो लेकिन आप कंपैरिजन कर रहे हो। समझाता हूं कैसे भाई। अगर मैं अपने आप को सीनियर कह रहा हूं, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ क्योंकि मेरे सामने वाला जो मुझसे जूनियर है, यानी कि कंपैरिजन तो हो गया ना। मैं अगर बोल रहा हूं कि I am senior, I am senior to you, कि मैं तुमसे सीनियर हूं, तो कंपैरिजन तो हो ही रहा है ना, कंपैरिजन तो आप कर ही रहे हो। तो सीनियर जूनियर, अगर मैं अपने आप को किसी के सुपीरियर बोलता हूं, इसका मतलब सामने वाला मेरे इंफीरियर, इंफीरियर हो गया। सुपीरियर मतलब ऊपर, इंफीरियर मतलब नीचे, तुच्छ, ठीक है, प्रायर मतलब पहले। तो कहने का मतलब अगर मैं अपने आप को किसी के इंफीरियर कह रहा हूं तो ऑटोमेटिकली सामने वाला मेरे सुपीरियर हो गया। अगर मैं आपको अपने आप को किसी से जूनियर कह रहा हूं तो ऑटोमेटिकली सामने वाला मेरे से सीनियर हो गया। तो इसका मतलब जितने भी एडजेक्टिव्स हैं सारे के सारे ऑलरेडी क्या है, ये ऑलरेडी क्या है, कंपैरेटिव है। ऑलरेडी कंपैरेटिव होने का मतलब क्या है, अभी मैंने बताया था हॉटर जो है ऑलरेडी कंपैरेटिव है, तो इसका मतलब क्या है कि अलग से आप इसमें मोर नहीं लगा सकते। समझ गए मेरी बात की नहीं समझ गए? ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर ये सारे भी ऑलरेडी कंपैरेटिव है तो आप इनमें भी अलग से मोर नहीं लगा सकते। देखो लिखा है more and most are not used with these adjective, more नहीं लगा सकते। आपको पता लग गया क्यों, क्योंकि ये सारे अपने आप में क्या है, कंपैरेटिव है। I hope आपको समझ में आया होगा। ऐसे ही मैं आपसे कहता हूं कि भैया हॉटर है, ठीक है, अब मैं आपसे कहता हूं यहाँ पर मोस्ट लगा दो। आपको पता है मोस्ट कब लगाते हैं, मोस्ट अपने आप में सुपरलेटिव होता है, ठीक है ना, मच मोर मोस्ट, मच हो गया आपका पॉजिटिव, मोर आपका हो गया कंपैरेटिव और मोस्ट आपका हो गया सुपरलेटिव। जो एक से ज्यादा सिलेबल वाले एडजेक्टिव्स होते हैं जैसे कि हैंडसम, ब्यूटीफुल, हार्ड वर्किंग, उनका सुपरलेटिव बनाने के लिए मोस्ट लगाते हैं, जैसे most handsome, most beautiful, most hard working. अब आप कहोगे सर अगर मुझे सुपरलेटिव चाहिए ही होगा तो सर मैं तो हॉटेस्ट बोलूंगा ना, क्योंकि हॉट का सुपरलेटिव तो हॉटेस्ट होता है। तो सर अगर हॉटेस्ट इसका सुपरलेटिव है तो इस हॉटर में मोस्ट क्यों लगा रहा हूं मैं? हॉटर तो कंपैरेटिव है, जो चीज कंपैरेटिव है उसके पहले मोस्ट तो कभी लगा ही नहीं सकते आप, समझ गए? तो इसलिए आपको याद रखना कि आपको पता है, अभी मैंने बताया कि सारे के सारे अपने आप में क्या है, कंपैरेटिव है, तो इसलिए इनके पहले ना तो आपको मोर लगाना और ना ही आपको मोस्ट लगाना। I hope आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। सिंपल भाषा में अगर मैं कहूं तो सिंपल भाषा में ये कह सकता हूं कि जितने भी एडजेक्टिव आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं ये अपने आप में सारे के सारे क्या है, कंपैरेटिव है। और कंपैरेटिव होने का मतलब कि आप इनके पहले ना तो मोर लगाओगे और ना इनके पहले आप मोस्ट लगाओगे, ठीक है। दूसरी चीज, नॉर्मली क्या होता है, कंपैरिजन के केस में हम क्या करते हैं, देन लगाते हैं, ठीक है, कंपैरेटिव डिग्री ऑफ Adjective की बात में, जैसे कि he is taller than, he is taller than his brother, ठीक है, करते हैं ना। नॉर्मली क्या करते हैं, जब अपन कंपैरिजन करते हैं तो देन लगा देते हैं, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पर क्या करना है, सारे के सारे कंपैरेटिव आपको पता है, लेकिन इनके बाद देन नहीं लगाते, इनके बाद क्या लगाते हैं, टू लगाते हैं। ये आपको याद रखना। देखो लिखा है these adjectives are always followed by to and not by then, ठीक है। समझ में आ गया आपको? दो तीन चीजें मैंने बताई। पहली चीज, ये सारे अपने आप में कंपैरेटिव है। दूसरी चीज, इनके बाद देन नहीं लगाकर आपको टू लगाना है। और तीसरी चीज, आपको इनके साथ ना तो मोर लगाना ना तो आपको मोस्ट लगाना। कुछ एग्जांपल्स देते हैं। This book is undoubtedly preferable to, देखो प्रेफरेबल भी है इसके अंदर, ठीक है। प्रेफर आपको पता है एक वर्ब है प्रेफर, ठीक है। प्रेफर का मतलब किसी को पहले रखना, किसी को ज्यादा मान्यता देना, ठीक है, प्रेफर करना। तो this book is undoubtedly preferable to that in many respects. तो प्रेफरेबल आपको पता है, देखो Adjective है, तो यहाँ पर प्रेफरेबल यूज किया मैंने। तो पहली चीज तो आप देखो क्या प्रेफरेबल से पहले मोर या मोस्ट आ रहा है, तो आपको सर नहीं आ रहा, तो यहाँ तक तो ठीक है। दूसरी चीज, अगर प्रेफरेबल आ रहा है तो मतलब आगे क्या आना चाहिए, टू आना चाहिए, देन नहीं आना चाहिए, तो क्या टू आ रहा है, तो आपका सर बिल्कुल आ रहा है, तो सेंटेंस बिल्कुल क्या है, ओके। मीनिंग क्या आएगी, this book is undoubtedly preferable to that in many respects and its printing is also comparatively good. ये भी कॉन्सेप्ट आपको मैं बता चुका हूं कि ये जो वर्ड है ना कंपैरेटिवली, इसके बाद हमेशा क्या लगाते हैं, पॉजिटिव डिग्री ऑफ Adjective, ये आपको मैं बता चुका हूं, ठीक है। कंपैरेटिवली के बाद हमेशा क्या लगाते हैं, positive degree of adjective, comparatively good, comparatively fine, है ना, कंपैरेटिवली कोल्ड। तो आपको ध्यान रखना है कि कंपैरेटिवली के बाद क्या लगाते हैं, पॉजिटिव डिग्री ऑफ Adjective। और ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है। हो सकता है एग्जाम में आपको ऐसे दे दे प्रेफरेबल देन, तो आपको पता है गलती कहां पर है, देन नहीं आएगा, वहां पर क्या आएगा, टू आएगा। अगला एग्जाम्पल देखो, आप पहले खुद सॉल्व करने की कोशिश करो, फिर आप देखो कि आपका सही है गलत है। Manoj is senior to you in the office, ठीक है, Manoj is senior to, देखो सीनियर कंपैरेटिव है अपने आप में, क्योंकि सारे कंपैरेटिव है, तो कंपैरेटिव अगर है तो ना तो इससे पहले मोर आएगा ना मोस्ट, नहीं आ रखा, और आगे टू आना चाहिए, आ रखा है, बिल्कुल ठीक है। He is more senior to me, देखो ये गलत हो गया ना, गलत क्यों, देखो आगे भी इनकरेक्ट लिखा है, बताओ गलत क्यों, जल्दी से बताओ। गलत इसलिए क्योंकि सीनियर अपने आ, अपने आप में कंपैरेटिव है, तो इससे पहले मोर की आवश्यकता नहीं है। टू तो ठीक है लेकिन मोर नहीं आएगा। He is senior to me, सीधा बोलेंगे he is senior to me, ठीक है। लेकिन आजकल ना देखो सीनियर के केस में ऐसा हो रहा है, और आपको ध्यान रखना, कई जगह आपने सुना होगा देखा होगा, सीनियर मोस्ट भी यूज करते हैं, सीनियर मोस्ट बोलते हैं ना, सीनियर मोस्ट। जैसे सीनियर मोस्ट का मतलब होगा सुपरलेटिव। वैसे तो आप मोस्ट सीनियर नहीं बोल सकते, अगर आप ये बोलते हो he is the most senior of our office तो वो गलत हो जाएगा। सीनियर मोस्ट आप बोल सकते हो, सीनियर मोस्ट का टर्म एक अलग है जिसको आप यूज करते हो और वो सही भी माना जाता है, ठीक है। सबके साथ मत लगा देना, सिर्फ सीनियर वाले केस में होता है, जूनियर के साथ भी हो सकता है, जूनियर मोस्ट, सीनियर मोस्ट, ठीक है।
तो सीनियर मोस्ट अपने आप में सुपरलेटिव बन जाता है, इसमें कोई गलती नहीं है, ध्यान रखना। Senior most. They are inferior than me, ये गलती क्या है देखो, इसमें इंफीरियर है ना यहाँ पर, तो इसके बाद क्या आएगा, देन नहीं आएगा, इसके बाद क्या आएगा, टू आएगा, तो इसलिए क्या था, इनकरेक्ट था, लेकिन अब तो करेक्ट हो गया, ठीक है। आगे बढ़े, he is superior to all other officers, he is superior to, superior देखो सुपीरियर है तो आगे क्या आ रहा है, टू आ रहा है, ऑल अदर ऑफिसर्स, बिल्कुल ठीक है, ठीक। These clothes are inferior to those ones, these clothes are inferior, inferior का मतलब तुच्छ या घटिया, these clothes are inferior, तो इंफीरियर के बाद क्या आ रहा है, टू आ रहा है, बिल्कुल ठीक है, टू दोज वंस, ये भी ठीक है। I prefer tea to coffee, देखो अभी मैंने बताया था ना, प्रीफर हो, प्रीफर क्या है, वर्ब है, या फिर इसी से बनने वाला जो Adjective है प्रेफरेबल, बताया था ना अभी मैंने, दोनों के बाद ही क्या लगाते हैं, टू लगाते हैं, ठीक है, और दोनों अपने आप में क्या है, कंपैरेटिव है, तो I prefer tea to coffee, तो यहाँ पर टू है, बिल्कुल ओके है। लेकिन कई बार क्या होता है जब आप प्रीफर लगाते हो, ध्यान रखना इन दोनों केसेस में ध्यान रखना कि प्रेफर हो या प्रेफरेबल हो, ठीक है, इन दोनों के बाद आपको पता है टू लगाते हैं, लेकिन टू की जगह एक और चीज आप लगा सकते हो रादर देन, ध्यान रखना दोनों के साथ बता रहा हूँ, प्रेफरेबल हो या प्रेफर हो, इनके बाद टू तो आपको पता आता ही है, लेकिन टू के अलावा अगर मैं आपसे पूछूँ कुछ और लगा सकते हैं तो आप कहोगे सर ये रेदर देन लगा सकते हैं, ठीक है। देखो मैंने लिखा भी है I prefer tea rather than coffee, अब इस रेदर देन की जगह अगर मैं टू कर दूँ तो ये भी ठीक और ये भी ठीक, I prefer tea to coffee या फिर I prefer tea rather than coffee. I hope आपको ये वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। और गिने चुने Adjective से आपको पता है, देखो इसको आपको याद भी रख सकते हो, senior, junior, superior, inferior, prior, anterior, posterior, basically ends with O R, ठीक है, ओ आर पे एंड होते हैं, ऐसे भी आप याद इसको रख सकते हो, ठीक है। और प्रेफरेबल और प्रेफरी दोनों भी आपको याद रखने हैं। I hope this concept is clear, ठीक है। आगे बढ़ो, रूल नंबर 14, रिमेंबर द रूल, इस रूल को याद रखो, ठीक है। इसको अपन क्या बोलते हैं, interchanges of degrees, interchanges of degrees. एक चीज मैं आपको समझाता हूँ और बताता हूँ, देखो मजेदार चीज, इसको, इसको यहाँ, इसको यहाँ समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। यहाँ पे ब्लैंक पेज है, इसको यहाँ समझने की कोशिश करते हैं, ध्यान से देखो, पहले इसको पढ़ा दूँ एक बार, देखो क्या लिखा है, इंटरचेंजेस ऑफ डिग्रीज। देखो यहाँ पर क्या है, एग्जांपल देखो एक बार, एक Kunal is the most, Kunal is the most intelligent boy in my class, कि मेरी क्लास में कुणाल जो है ना द मोस्ट इंटेलिजेंट, तो द मोस्ट इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट आपको पता है पॉजिटिव डिग्री है, लेकिन मोस्ट लगने का मतलब है कि यहाँ पर क्या ये क्या बन गया, सुपरलेटिव डिग्री बन गया। Kunal is the most intelligent boy in my class, आपको पता है this example is of superlative degree, ये सुपरलेटिव डिग्री का एग्जाम्पल है, यहाँ पर कोई गलती नहीं है। मैंने क्यों लिखा मैं आपको समझाता हूँ। देखो इस लाइन को अभी आप छोड़ो, अभी जो मैं आपको समझा रहा हूँ उसको समझने की कोशिश करो कि अगर ये जो एग्जाम्पल है, मैं आपसे कहता हूँ कि मैंने कुणाल को ना यहाँ पर क्लास में सबसे अच्छा बताया, सबसे होशियार बताया। भाई सुपरलेटिव का मतलब होता है सबसे ऊपर, अब चाहे वो अच्छे में हो चाहे वो बुरे में हो, सुपरलेटिव का मतलब सबसे टॉप पे, उससे ऊपर कोई नहीं है। तो मेरे कहने का मतलब है कि कुणाल जो है ना मेरी क्लास का सबसे होशियार लड़का है। मैं आपसे कहता हूं कि मुझे यही वाली सेंस रखनी है कि कुणाल मेरी क्लास का सबसे होशियार लड़का है, लेकिन मुझे क्या करना है, इस सुपरलेटिव डिग्री को ना मुझे क्या करना है, कंपैरेटिव में चेंज कर देना है। तो क्या ये पॉसिबल है? आप कहोगे सर कैसी बात कर रहे हो, आप एक तरफ खुद ही कह रहे हो कि कुणाल को आपको सबसे ऊपर रखना है, आपको सबसे टॉप पे रखना है, और सर सबसे टॉप पे रखने का मतलब ही होता है सुपरलेटिव, तो सुपरलेटिव को आप कंपैरेटिव में कैसे चेंज करने की बात कर रहे हो? तो यही तो कमाल है, इसी को तो बोलते हैं इंटरचेंजेस ऑफ डिग्रीज। मैं क्या करूंगा, कंपैरेटिव डिग्री में यूज करूंगा, लेकिन वो सुपरलेटिव की, सुपरलेटिव की तरह साउंड करेगा। कंफ्यूज नहीं होना, मैं कंपैरेटिव डिग्री यूज करूंगा लेकिन वो साउंड कैसा करेगा, सुपरलेटिव की तरह। जरा एग्जांपल देखो, इस एग्जांपल को देखो जरा, Kunal is more intelligent than any other boy in my class. ध्यान से देखो, कुणाल इज मोर इंटेलिजेंट, देखो मोर आ रहा है, मोर मतलब comparison. Kunal is more intelligent than any other boy in my class, कि मेरी क्लास में ना बहुत सारे बॉय हैं, लेकिन उनमें से किसी भी बॉय के मुकाबले, उनमें से किसी भी बॉय के मुकाबले, any boy, any other boy, और किसी अन्य बॉय के मुकाबले कुणाल जो है ना वो ज्यादा होशियार है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि आप कुणाल को जब एक एक करके, भाई कंपैरिजन तो दो के बीच में होती है, तो आप कहोगे सर ये क्लास के सभी लड़कों की आप बात कर रहे हो, लेकिन देखो मेरे कहने का मतलब है, मेरे कहने का ये मतलब है कि जब आप कुणाल को इस लड़के से कंपेयर करोगे तो भी कुणाल ज्यादा इंटेलिजेंट है, अगले से करोगे तो भी कुणाल ज्यादा है, इससे करोगे तो इनमें भी कुणाल ज्यादा है, इस लड़के से करोगे तो भी कुणाल ज्यादा है। मतलब जब आप एक एक करके कुणाल को सबसे कंपेयर करते जाओगे ना तो कुणाल क्या है, सबसे ज्यादा है। तो सुपरलेटिव तो अपने आप बन गया। तो सेंस आपको सुपरलेटिव वाली दे रहा है, लेकिन साउंड यहां पर किसका कर रहा है, देखो कंपैरेटिव का कर रहा है। तो इसी को हम बोलते हैं इंटरचेंजेस ऑफ डिग्रीज। अब इसको बनाते कैसे हैं, कैसे बनाते हैं, देखो उसका एक रूल होता है। मैंने क्या बताया आपको समझ में आया? अगर आपको सुपरलेटिव वाली चीज को कंपैरेटिव के तरीके से बनाना हो, सिंपल भाषा में समझो, अगर आपको सुपरलेटिव वाली चीज को कंपैरेटिव के तरीके से बनाना हो, कैसे बनाना हो, कंपैरेटिव के तरीके से, तो उसके दो रूल है। ये रहा रूल नंबर वन, ये रहा रूल नंबर टू, ठीक है। सबसे पहला कंपैरेटिव डिग्री लगाओ, उसके बाद देन लगाओ, फिर लगाओ एनी अदर, और एनी अदर के बाद जो नाउन आएगा वो नाउन क्या आएगा, सिंगुलर, जो कि मैंने यहां पर यूज किया। देखो कुणाल इज, देखो comparative degree more intelligent, comparative है, देन, देन है एनी, एनी है अदर, अदर है, और उसके बाद क्या है नाउन, नाउन कैसा सिंगुलर, सिंगुलर नाउन है। तो बस ये सेंटेंस क्या है, ओके। कंपैरेटिव की फॉर्म में यूज किया, लेकिन, लेकिन इसका जो छुपा हुआ अर्थ है वो क्या आ रहा है कि भाई कुणाल जो है वो सबसे ही अच्छा है, सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट है। तो सुपरलेटिव है लेकिन साउंड किसकी तरह कर रहा है, कंपैरेटिव की तरह। इसीलिए मैंने लिखा इंटरचेंजेस ऑफ डिग्रीज, कि मैं क्या कर सकता हूं, डिग्रीज को आपस में इंटरचेंज कर सकता हूं, सुपरलेटिव को मैं कंपैरेटिव बना सकता हूं, जो कि मैंने बना दिया। आपको समझ में आया?
तरीका नंबर दो, वही कंपैरेटिव लगाओ, फिर देन लगाओ, फिर एनी अदर की जगह क्या लगाओ, ऑल अदर, ठीक है। और नाउन यहाँ पर भी आएगा, लेकिन ये नाउन जो है ना वो क्या बन जाएगा, प्लूरल, क्योंकि ऑल लगने का मतलब है नाउन क्या बन गया, प्लूरल। समझ में आ गया? यानी कि अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई मैं इसी वाले को दूसरे तरीके से पेश करना चाहूं तो मैं कैसे लिखूंगा, Kunal is more intelligent than, यहां तक तो देखो बिल्कुल सेम है, देखो Kunal is more intelligent than, यहां तक बिल्कुल सेम है। लेकिन अब मैं क्या करूंगा, एनी अदर की जगह क्या लगा दूंगा, ऑल अदर, और नाउन को कर दूंगा प्लूरल। तो Kunal is more intelligent than all other boys in my class. I hope आपको समझ में आ गया होगा। जल्दी से मुझे बताओ, ये कमेंट करके बताओ कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आया। फिर एक और मजेदार मैं आपको चीज बताने जा रहा हूं इसी के अंदर, जरा आप ध्यान से देखना, ठीक है। अच्छा, तो एक चीज आप समझ गए कि जो मीनिंग इस सेंटेंस की है वही मीनिंग इस सेंटेंस की है, वही मीनिंग इस सेंटेंस की है। फर्क क्या है कि ये सुपरलेटिव है और ये दोनों की दोनों क्या है, कंपैरेटिव है। लेकिन कंपैरेटिव होने के बावजूद भी ये क्या, कौन सी सेंस दे रहे हैं, सुपरलेटिव की सेंस दे रहे हैं। तो ये दो रूल्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। देखो आपको इन दोनों में कॉमन चीज दिखाई दे रही है, अदर। आप ध्यान रखना, ये अदर आप तभी लगाओगे, सुनना मेरी बात ध्यान से, ये अदर, ये अदर आप तभी लगाओगे जब यहां वाला सब्जेक्ट जिसको आप कंपेयर कर रहे हो, जिसको आप कंपेयर कर रहे हो वो, और यहां वाला नाउन जिस, जिससे आप कंपेयर कर रहे हो, नाउन या प्रोनाउन, मेरी बात को समझो ध्यान से भाई, यहां वाला सब्जेक्ट यानी कि नाउन प्रोनाउन जो भी है, और इसको मैं पहले इरेज कर देता हूं वरना थोड़ा आपको दिखेगा नहीं, क्योंकि कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप ध्यान से देखोगे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। मेरी बात सुनो ध्यान से। देखो मैंने क्या बताया, इन दोनों के अंदर कॉमन है अदर, यहां पर भी अदर है और यहां पर भी अदर है। ये अदर आपको तब लगाना है जब यहां वाला सब्जेक्ट, सब्जेक्ट मतलब नाउन प्रोनाउन जो भी है, ठीक है, और यहां वाला जो आपका नाउन प्रोनाउन होगा, ये जो नाउन है, ये वाला, ये जो है, है ना, ये, ये जो नाउन है आपका, ठीक है, अगर ये दोनों एक ही कैटेगरी की हुए, एक ही कैटेगरी का मतलब कि अगर यहां पर एनिमल है तो यहां पर भी एनिमल, यहां पर अगर, अ, इंसान है तो यहां पर भी इंसान, ठीक है, यहां पर अगर सिटी है तो यहां पर भी सिटी, यहां पर अगर मैगजीन है तो यहां पर भी मैगजीन, अगर दोनों एक ही कैटेगरी के हुए तो यहां पर अदर आएगा, अदरवाइज यहां पर अदर नहीं आएगा, ध्यान रखना। जैसे ये वाला एग्जांपल देखो, diamond is more precious than any metal, diamond is more precious, देखो मोर प्लस, देखो कंपैरेटिव है, देखो ध्यान से देखो कंपैरेटिव है, कंपैरेटिव आ गया, ये रहा कंपैरेटिव, ठीक है। उसके बाद देन, देन आ गया, देखो देन आ गया, उसके बाद एनी, देखो एनी आ गया, एनी आ गया। लेकिन यहां पर देखो डायरेक्ट मैंने क्या लिखा, नाउन लिखा, नाउन सिंगुलर ही आएगा, आपको पता है एनी के साथ तो नाउन क्या है, सिंगुलर ही है ना, तो देखो मेटल, नाउन सिंगुलर आ गया। लेकिन यहां पर मैंने अदर नहीं लगाया, जल्दी से बताओ क्यों नहीं लगाया। देखो इन दोनों में अदर लगाया मैंने, यहां पर भी अदर है और यहां पर भी अदर है, क्यों? क्योंकि मैं कंपेयर कर रहा हूं कुणाल को, किससे कर रहा हूं, बॉय से, कुणाल भी तो बॉय है, यानी कि दोनों सेम ही कैटेगरी में आ गए, आए कि नहीं आए? यहाँ पर भी सेम चीज कंपेयर किसको कर रहा हूँ, कुणाल को, किससे कर रहा हूँ, बॉयज से। तो कुणाल भी तो अपने आप में एक बॉय है ना, बॉयज भी बॉय हैं और कुणाल भी बॉय है, तो दोनों सेम कैटेगरी के, तो अदर आ रहा है। लेकिन यहाँ पर मेरे लाल, यहाँ पर जो डायमंड है मैं उसको कंपेयर कर रहा हूँ किससे, मेटल से कर रहा हूँ। तो आप ये भली भांति जानते हो कि diamond is not a metal, कि डायमंड एक मेटल नहीं है। तो अगर ये दोनों सेम कैटेगरी के नहीं है तो मेरे मुन्ने मेरे लाल ध्यान रखना कि यहाँ पर अदर आपको नहीं लगाना। I hope मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। तो ये सेंटेंस भी अपने आप में क्या है, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया? आपको अदर कब लगाना है, जब आप क्या कर रहे हो, एक चीज को उसी कैटेगरी के बाकी चीजों से कंपेयर कर रहे हो। जैसे मैंने कुणाल को कंपेयर किया उसी की कैटेगरी के बॉय से, उसी की कैटेगरी के बॉयज से। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। एक दो और एग्जांपल लेके समझते हैं इसको, ठीक है। जैसे अच्छा एक चीज और ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, अदर आपने यहाँ पर तो लगा दिया कंपैरेटिव में, लेकिन देखो क्या इसमें अदर आपको दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है क्या? जैसे मैं ऐसे बोलता हूं, आप डायरेक्ट याद रखो उसको, चलो other is not used with, इसको आप नोट करते चलो अपनी कॉपी के अंदर, मैंने लिखा नहीं है इसको, टाइप नहीं किया, लेकिन आप इसको नोट करो। Other is not used with superlative degree of an adjective, ठीक है। इसको आप लिख लेना कि other is not used with superlative degree of an adjective, कि आप सुपरलेटिव डिग्री के साथ अदर का यूज नहीं करते, आप वहां पर द लगाते हो, ठीक है। समझ में आया? आगे इसके एग्जांपल्स अभी हम देखेंगे। ये कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ में आ गया तो आपने बहुत सारी कॉन्सेप्ट क्लियरिटी आपके अंदर है, ठीक है। मैंने क्या बताया यहाँ पर, मैंने डिग्रीज को इंटरचेंज किया कि भाई मैं क्या कर सकता हूँ, ये जो हमारा सुपरलेटिव है इसको मैं कंपैरेटिव की फॉर्म में चेंज कर सकता हूँ इन दोनों रूल्स की मदद से, ठीक है। और इन दोनों में अदर कब लगाना है, जब यहाँ वाले दोनों चीजें जिनको हम कंपेयर कर रहे हैं अगर वो एक ही कैटेगरी की हो तब हमें अदर लगाना है, अदरवाइज हमें अदर नहीं लगाना, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और अदर के लिए तीसरा मैंने क्या बताया कि सुपरलेटिव डिग्री में अदर का यूज आप नहीं करोगे। आगे बढ़े, Verbs of sensation. Verbs of sensation क्या होते हैं भाई? हमारे सेंसेस कितने होते हैं? हमारे सेंसेस होते हैं पांच। हर इंसान के अंदर पांच सेंसेस होते हैं, ठीक है। पहला सेंस होता है हमारा नोज, दूसरा सेंस होता है आई, ठीक है, तीसरा सेंस होता है ईयर, चौथा सेंस होता है हमारा माउथ, सॉरी टंग, टंग होता है ना, टंग ही होता है, और उसके बाद अगला होता है स्किन। यानी कि ये वो माध्यम है हमारी बॉडी के जिनके, ये वो, ये वो पार्ट्स हैं हमारी बॉडी के जिनके माध्यम से, जिनके थ्रू हम क्या करते हैं, चीजों को सेंस करते हैं। सेंस का मतलब महसूस करते हैं। जैसे नोज के थ्रू हम क्या करते हैं, किसी भी फ्रेग्रेंस को, किसी भी मतलब दुर्गंध को या सुगंध को हम क्या करते हैं, फील करते हैं। आई के थ्रू आपको पता है हम चीजों को देखते हैं, ईयर के थ्रू हम क्या करते हैं, साउंड को क्या करते हैं, सेंस करते हैं। और टंग के थ्रू हम क्या करते हैं, किसी भी चीज के टेस्ट को सेंस करते हैं। और स्किन के थ्रू आपको पता है किसी भी चीज के टच को हम क्या करते हैं, सेंस करते हैं। तो ये हमारे पाँच हमारे क्या है, सेंसेस हैं, ठीक है, जिनको बोलते हैं पाँच इंद्रियाँ। तो ऐसे कई सारे वर्ब्स हैं जो इन पाँच इंद्रियों से कनेक्टेड है, जैसे कि लुक, लुक किससे कनेक्टेड है, आई से। सीम किससे कनेक्टेड है, आई से। सीम का मतलब दिखना। अपीयर किससे कनेक्ट, मैं बोलूं कि तुम you are appearing very bad today, तो अपीयरिंग किससे कनेक्टेड है, आई से, मतलब दिखने से कनेक्टेड है ना। फील किससे कनेक्टेड है, फील मतलब आपका स्किन से कनेक्टेड है। टेस्ट किससे कनेक्टेड है, टंग से। साउंड किससे कनेक्टेड है, ईयर से। एंड स्मेल किससे कनेक्टेड है, नोज से। तो जितने भी आपको यहाँ पर वर्ब्स दिखाई दे रहे हैं इनको हम बोलते हैं वर्ब्स ऑफ सेंसेशन, ठीक है। अब मैंने क्यों लिखा है एक चीज समझाता हूँ, ध्यान से समझना। आपको मैंने पहले भी बता रखा है। आप एक बात बताओ मुझे, किसी भी वर्ब को क्वालिफाई करने का जो काम होता है, एक वर्ब को क्वालिफाई करने का जो काम होता है, उस वर्ब के बारे में जो खासियत बताई जाती है, उसको बताने का काम कौन करता है? मैंने बता रखा है कौन करता है, एडवर्ब करता है। कौन करता है, एडवर्ब। जैसे मैं बोलूं ही रन्स फास्ट, ठीक है, और एक मैं बोलूं he is fast, he is fast, he runs fast और ही इज फास्ट. यहां पर जो फास्ट है वो ही को क्वालिफाई कर रहा है कि ही इज फास्ट. फास्ट कौन है, वह है। तो यहाँ पर जो फास्ट है वो ही को क्वालिफाई कर रहा है, ठीक है, यानी कि एक प्रोनाउन को, ही एक प्रोनाउन है, तो जो वर्ड किसी प्रोनाउन को क्वालिफाई कर रहा है वो तो Adjective है, यानी कि यहाँ पर जो फास्ट है वो एक Adjective है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो फास्ट है वो किसे क्वालिफाई कर रहा है, ही रन्स फास्ट. यहाँ पर वो ही को क्वालिफाई नहीं कर रहा, ही रन्स फास्ट, उसके भागने को क्वालिफाई कर रहा है कि वो भागता है, कैसे भागता है, तेज भागता है। तो यहाँ पर जो फास्ट है वो रन को क्वालिफाई कर रहा है, ठीक है। तो रन एक क्या है, वर्ब है, तो जो किसी वर्ब को क्वालिफाई करे उसे हम क्या बोलते हैं, एडवर्ब कहते हैं। समझ में आ गया? तो इसका मतलब है कि वर्ब को क्वालिफाई करने का काम एक एडवर्ब करता है। लेकिन ये जो वर्ब्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं ना, वर्ब्स ऑफ सेंसेशन, ये अपने आप में अनोखे हैं भाई साहब, क्योंकि इनको क्वालिफाई एक एडवर्ब नहीं करता। नॉर्मल केसेस में क्या होता है, वर्ब को एक एडवर्ब क्वालिफाई करता है, लेकिन इन सारे वर्ब्स को क्वालिफाई एडवर्ब नहीं करता, बल्कि कौन करता है, Adjective. देखो लिखा है वर्ब्स ऑफ सेंसेशन, जैसे कि look, seem, appear, feel, taste, sound and smell are qualified by adjectives and not by adverbs. कि इनको क्वालिफाई करने का काम कौन करते हैं, एडजेक्टिव्स करते हैं, एडवर्ब नहीं करते। आपको समझ में आ गया कि नहीं आया, जल्दी से बताओ मुझे, ठीक है। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं भैया। देखो शी इज लुकिंग हैप्पी, देखो लुक आ गया ना, verb of sensation, she is looking happy. देखो आपको पता है हैप्पी जो है एक Adjective है, हैप्पी क्या है, एक Adjective है। बोलते ना he is happy, I am happy today, I am happy today. तो हैप्पी क्या कर रहा है, मेरी विशेषता बता रहा है कि मैं क्या हूं, हैप्पी हूं, तो हैप्पी Adjective है। मैं आपसे पूछूँ एडवर्ब क्या है, तो हैप्पीली है ना। जैसे कि ही वेंट हैप्पीली, वो खुशी खुशी चला गया, ही वेंट हैप्पीली। तो यहाँ पर हैप्पीली ठीक है क्योंकि वेंट क्या है, गो की सेकंड फॉर्म है, यानी कि एक वर्ब है। तो वर्ब को क्वालिफाई करने का काम किसका होता है, एक एडवर्ब का। तो आपको पता है एडवर्ब क्या है, हैप्पीली। तो हैप्पीली यहाँ पर बिल्कुल ठीक है सर, वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है ना। तो आप कहोगे सर ऐसे यहाँ पर भी तो जो हैप्पी है वो लुकिंग को क्वालिफाई कर रहा है, शी इज लुकिंग, वो ल-, वो दिख रही है, क्या दिख रही है, हैप्पी। तो यानी कि हैप्पी जो है वो दिखने को क्वालिफाई कर रहा है, लुक को क्वालिफाई कर रहा है, लुक क्या एक वर्ब है, तो वर्ब को क्वालिफाई करने का काम तो एडवर्ब करता है। तो आप कहोगे सर तो गलत है, यहाँ पर तो हैप्पीली आना चाहिए। लेकिन अभी मैंने ऊपर क्या बताया कि इन सारे वर्ब्स को क्वालिफाई करने का काम एडवर्ब नहीं करता, कौन करता है, Adjective करता है। तो Adjective क्या है, हैप्पी। यानी कि आप बताओ मुझे जो सेंटेंस लिखा है पहला वाला, ये करेक्ट है या इनकरेक्ट है, जल्दी से बताओ, अपने मन में बताओ। तो इसका आंसर क्या होगा कि this is correct, looking happy, क्योंकि हैप्पी क्या है, Adjective है, Adjective क्वालिफाई करेगा। क्यूनाइन, क्यूनाइन आपको पता है एरंडी का तेल होता है, ठीक है, एरंडी का तेल जो होता है शायद इंजन वगैरह में डालते हैं, पता नहीं क्या होता है। क्यूनाइन टेस्ट इज बिटर, क्यूनाइन जो है ना उसका टेस्ट क्या होता है, बिटर होता है, वो कड़वा टेस्ट करता है, ठीक है। तो आपको पता है टेस्ट क्या है, टेस्ट एक क्या है, वर्ब ऑफ सेंसेशन। देखो टेस्ट वर्ब ऑफ सेंसेशन, तो इसको क्वालिफाई करने का काम कौन करेगा, Adjective करेगा। जबकि आपको पता है नॉर्मल केसेस में वर्ब को क्वालिफाई एडवर्ब करता है। तो अगर आप सोचो कि भाई ये भी वर्ब है, इसको क्वालिफाई एडवर्ब करना चाहिए, तो सर बिटर तो Adjective है, इसकी जगह पर बिटरली आना चाहिए, क्योंकि बिटरली एडवर्ब होता है। लेकिन आप गलती कर रहे हो, क्योंकि आपको पता है कि टेस्ट क्या है, वर्ब ऑफ सेंसेशन है, तो Adjective आएगा बिटर, यानी कि बिल्कुल ठीक है। I felt bad, देखो फील आ रहा है ना यहाँ पर, फील की सेकंड फॉर्म फेल्ट, तो यहाँ पर बैडली नहीं आया, जबकि बैडली है एडवर्ब, लेकिन यहाँ पर Adjective आएगा क्योंकि वर्ब ऑफ सेंसेशन है। I felt bad that he did not get selected in the team. This soup smells, देखो स्मेल आ गया, डिलीशियस, डिलीशियसली तो नहीं होगा ना, डिलीशियसली आपको पता है एडवर्ब है, ठीक है, लेकिन हमें पता है क्या आएगा, Adjective आएगा। तो दिस सूप स्मेल्स डिलीशियस, तो ये भी क्या है, करेक्ट है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा और आप इन सबको याद रखोगे। आगे बढ़े, देखो absolute, universal, perfect, eternal. Eternal का मतलब कभी जिसका अंत ना हो, जिसको हम बोलते हैं अनंत। यूनिक, यूनिक आपको पता है अनोखा। कंप्लीट आपको पता है, चीफ आपको पता है प्रमुख, सुप्रीम आपको पता है सबसे बड़ा, और एक्सट्रीम आपको पता है मतलब जिसका बोलते हैं ना एक बेहद, एक्सट्रीम, टोटल संपूर्ण, होल मतलब पूरा, राइट मतलब सही, रॉन्ग मतलब गलत, आइडियल मतलब आदर्श, इम्पॉसिबल मतलब असंभव, सर्कुलर आपको पता है, राउंड आपको पता है, राउंड भी वही होता है, ट्रायंगुलर आपको पता है, ठीक है, फुल यानी कि पूरा, अनमैच्ड यानी कि जिसको मैच नहीं कर सकते किसी से, एक्सीलेंट मतलब शानदार, जबरदस्त, ठीक है। तो ये जितने भी यहाँ पर आपको Adjective दिखाई दे रहे हैं इनको हम बोलते हैं एब्सोल्यूट Adjective. एब्सोल्यूट का मतलब है कि सारे जो है ना अपने आप में क्या है, संपूर्ण है। संपूर्ण का मतलब क्या है कि अपने आप में सुपरलेटिव है। आप इस चीज को समझो, एक चीज बताओ, अगर मैं आपको बोलता हूं कि, हम्म, मैं आपको बोलता हूं कि ये जो है ना, आ, ऐसे बोलता हूं मैं, मैं आपसे बोलूं कि ये जो है ना एक ट्रायंगुलर पार्क है, मैंने क्या बोला, एक ट्रायंगुलर पार्क है, ध्यान से समझना। मैंने आपको बोला कि ये जो पार्क है ना ये ट्रायंगुलर है, this is a triangular park, कि ये पार्क जो ट्रायंगुलर है, तो ट्रायंगुलर अपने आप में Adjective है। अब मुझे बताओ ट्रायंगुलर का मतलब क्या है, कि ट्रायंगुलर का मतलब है कि भाई पार्क का शेप ऐसा होगा, तो ये अपने आप में कंप्लीट ही तो है। आप ये तो नहीं कह सकते ना कि भाई अब मान लो ये पार्क भी है, ठीक है, ये पार्क भी अपने आप में क्या है, ट्रायंगुलर है, तो अब आप ये तो नहीं कह सकते कि ये वाला पार्क इस वाले पार्क से ज्यादा ट्रायंगुलर है, कंपेयर तो आप कर ही नहीं पाओगे भाई। अगर मैंने किसी चीज को ट्रायंगुलर कह दिया तो खेल खत्म, ना तो उसको आप कंपेयर कर पाओगे ना आप उसको किसी से ज्यादा, क्योंकि ट्रायंगुलर तो ट्रायंगुलर है ना, ज्यादा ट्रायंगुलर कम ट्रायंगुलर क्या होता है। मैं अगर आपको बोलूं कि ये वाला पार्क ना उससे ज्यादा ट्रायंगुलर है, ये क्या बात हुई भाई? ट्रायंगुलर अगर वो है, ये है, तो दोनों ट्रायंगुलर है भाई। ये थोड़ी बोल सकता हूँ कि ये उससे ज्यादा ट्रायंगुलर है भाई। अगर आप पेरीमीटर निकाल लो वो अलग बात है, लेकिन अगर ये भी ट्रायंगुलर है, ये भी ट्रायंगुलर है, तो आप ये थोड़ी बोल सकते हो कि ये वाला इससे ज्यादा ट्रायंगुलर है। भाई दोनों ही ट्रायंगुलर है। ट्रायंगल का मतलब क्या है, तीन साइड्स हो एक दूसरे को टच करे, बन गया ट्रायंगल। तो ये भी है, ये भी है, तो एक दूसरे से ज्यादा कम तो होने का सवाल ही नहीं है। इसका मतलब सारे के सारे अपने आप में क्या है, सुपरलेटिव है, दिखने में पॉजिटिव है, लेकिन सारे के सारे अपने आप में क्या है, सुपरलेटिव है। सुपरलेटिव का मतलब अगर आपने इनको यूज कर दिया तो खेल खत्म। खेल खत्म का मतलब उनके आगे ना तो कोई कंपैरिजन होगा और उनके आगे ना ही कोई पॉजिटिव डिग्री आप यूज करोगे। जैसे मैं बोलूं कि ये बात बिल्कुल सच है, तो सच तो सच है ना, कम सच या ज्यादा सच क्या होता है? अगर मैं बोलूं कि नहीं भाई मेरी बात ना उसकी बात से ज्यादा सच है, अगर मान लो वो भी सच है, उसकी बात भी सच है, मेरी बात भी सच है, तो दोनों की ही सच है। एक कम सच एक ज्यादा सच कैसे हो सकती है? दोनों ही सच है ना अपने आप में, ठीक है। ऐसे मैं बोलूं कि कोई चीज अपने आप में कंप्लीट है, तो कंप्लीट का मतलब ही क्या होता है? कंप्लीट यानी कि संपूर्ण, खत्म। कंप्लीट का मतलब ही क्या होता है? संपूर्ण ना। तो आप ये तो नहीं बोल सकते कि वो उससे ज्यादा कंप्लीट है। भाई कंप्लीट का मतलब ही हो गया कंप्लीट यानी कि खत्म, संपूर्ण। तो कोई किसी से कम या ज्यादा कंप्लीट कैसे हो सकता है? कंप्लीट का मतलब ही है कि भाई संपूर्ण है वो। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ऐसी होल, होल का मतलब पूरा का पूरा, होल का मतलब क्या होता है? पूरा का पूरा। तो वो भी अपने आप में क्या है? संपूर्ण है। तो जितने भी आपको आपको Adjective दिखाई दे रहे हैं, यूनिवर्सल, परफेक्ट, कोई भी चीज अपने आप में परफेक्ट है, तो परफेक्ट वो तभी है जब वो बाकियों से बेहतर है। तो आप ये नहीं बोल सकते कि नहीं ये वाली चीज इससे ज्यादा परफेक्ट है, इसका मतलब पहले वाली चीज परफेक्ट ही नहीं थी। समझ में आ रहा है? तो जितने भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं Adjective, ये सारे के सारे क्या है? एब्सोल्यूट एडजेक्टिव्स हैं। और इनको, ये सारे के सारे क्या मानते हैं, इनको हम क्या मानते हैं? सुपरलेटिव मान के चलते हैं, ठीक है। देखो क्या लिखा है, more and most are not used with these adjectives. Common sense लगाओ, अगर ये सारे मैंने आपको बता दिए कि सुपरलेटिव है, तो क्या इनके पहले मोर आप लगाओगे? नहीं लगाओगे। वही वाली बात, अगर मैंने आपको बोल दिया हॉटेस्ट लिख दिया मैंने, तो क्या इससे पहले आप मोर लगाओगे? नहीं लगाओगे ना, क्योंकि आपको पता लग गया हॉटेस्ट सुपरलेटिव है, और जो चीज अपने आप में सुपरलेटिव है उससे पहले मोर कैसे लगा सकता हूं मैं, ठीक है। वही वही बात दोबारा मान लो मोस्ट लगा दिया मैंने, फिर भी आपको कैसे गलत है, क्यों? क्योंकि जो चीज अपने आप में पहले से सुपरलेटिव है अलग से मोस्ट लगाने की जरूरत ही नहीं है। मोस्ट तब लगाते हैं जब सुपरलेटिव खुद से ना बन पाए, ठीक है। जैसे मोस्ट हैंडसम, मोस्ट ब्यूटीफुल मैंने बताया।
तो ध्यान रखना, ये आपको पढ़ते पढ़ते करते करते प्रैक्टिस करते करते याद हो ही जाएंगे, ज्यादा रट्टा मत मारना। तो more and most are not used with these adjectives, कि इन Adjective के साथ में आप मोर और मोस्ट का इस्तेमाल नहीं करते, ठीक है। देख लो एक बार कौन कौन से, universal, perfect, eternal, unique, complete, chief, supreme, extreme, total, whole, right, wrong, ideal, impossible, circular, round, triangular, full, unmatched, excellent, ठीक है, एटसेट्रा। एग्जाम्पल देखो, this is one of the most unique animals. देखो यूनिक का मतलब ही क्या, अनोखा। यूनिक का मतलब ही है कि वो बाकी सबसे अलग है, तो फिर अलग यानी कि अपने आप में सुपरलेटिव है। देखो अभी था ना यहाँ पर यूनिक, <clears throat> ये देखो कहाँ गए, ये रहा, अपने आप में सुपरलेटिव है। तो जब अपने आप में कोई चीज सुपरलेटिव है तो अलग से मोस्ट लगाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। This is one of the unique animals. This is the most impossible situation. अब आपको पता है, देखो यहाँ पर आपने पढ़ा भी इम्पॉसिबल, भाई अगर मैंने बोल दिया कोई चीज इंपॉसिबल है तो इंपॉसिबल का मतलब असंभव है। अब कोई चीज कम असंभव ज्यादा असंभव नहीं होती, असंभव का मतलब असंभव, जो संभव नहीं है। कम असंभव ज्यादा संभव कुछ नहीं होता, अगर असंभव है तो असंभव है, समझ में आ गया। तो मोस्ट इंपॉसिबल नहीं होगा। This is, this is an impossible situation आप बोलोगे, ठीक है, this is an impossible situation. I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ध्यान रखना इनके साथ में मोर और मोस्ट आप नहीं लगाओगे, और ना ही आप इनको अलग से ई आर और ई एस टी जोड़कर कंपैरेटिव या सुपरलेटिव बनाने की कोशिश करोगे। इम्पॉसिबलर नहीं होता कुछ भी, इम्पॉसिबलेस्ट नहीं होता कुछ भी, ठीक है, समझ में आ गया। <clears throat> अगला देखो, पैरेलल इंक्रीज और पैरेलल डिक्रीज। अभी एग्जांपल्स आगे एक साथ मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। अभी सिर्फ आप कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी करते चलो, अभी मैं दो दो तीन तीन एग्जांपल आपको करा रहा हूँ, अभी आगे बहुत सारे एग्जांपल्स हम लोग करने वाले हैं, लगभग चालीस एग्जांपल्स। पैरेलल इंक्रीज और पैरेलल डिक्रीज क्या होता है, पहले आप इस चीज को समझ के चलो, ठीक है। देखो पैरेलल इंक्रीज और पैरेलल का मतलब क्या होता है, पैरेलल का मतलब क्या होता है, जैसे दो लाइंस है, ठीक है, दो रेखाएं हैं, ये दोनों पैरेलल है। पैरेलल का मतलब दोनों साथ साथ चल रही हैं, आपस में मिलेंगे नहीं कभी भी। अगर मैं बोलूँ ये क्या ये लाइंस पैरेलल है, तो आपको कहोगे नहीं, क्योंकि जैसे मैं इसको यहाँ बढ़ाऊंगा इसको यहाँ, तो दोनों आपस में मिल जाएंगी, ठीक है। तो पैरेलल का मतलब होता है कि भाई अगर एक चीज बढ़ रही है और साथ में दूसरी चीज भी बढ़ रही है तो उसको बोलते हैं पैरेलल इंक्रीज। अगर एक चीज कम हो रही है दूसरी चीज भी कम हो रही है उसकी वजह से, जैसे बोलते हैं ना कि अगर तुम कम पढ़ोगे तो तुम्हारे मार्क्स भी कम आएंगे, कि जितना कम पढ़ोगे उतने ही कम मार्क्स आएंगे। तो हो क्या रहा है, एक काम का कम होना दूसरे काम के कम होने को प्रभावित कर रहा है, कि जितना कम पढ़ोगे उतने कम मार्क्स आएंगे। तो यहां पर क्या हो रहा है, पैरेलल डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना सीखोगे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं? जितना प्रैक्टिस करोगे उतना सीखोगे। यानी कि यहां पर एक चीज अगर इंक्रीज कर रहे हो, आप इंक्रीज क्या कर रहे हो, प्रैक्टिस करना, तो अपने आप में दूसरी चीज क्या इंक्रीज हो रही है, सीखना। यानी कि दो चीजें साथ में इंक्रीज हो रही है, तो इसको बोलते हैं पैरेलल इंक्रीज। लेकिन कभी-कभी ऐसे भी होता है कि एक चीज बढ़ती है तो एक चीज घटती है, ठीक है, कि मैं जितना अकेला होता हूँ उतना दुखी होता हूँ। मैं जितना अकेला होता हूँ मतलब मेरे अकेलेपन का जो एक एक्सटेंट है वो जितना बढ़ता है उतना मेरे खुश होने का जो एक्सटेंट है वो क्या होता है, कम होता रहता है। या फिर आप कह सकते हो कि मैं जितना अकेला होता हूँ उतना दुखी होता हूँ। अगर आप इसको दुखी होना मानोगे, अगर आप इसको दुखी होना मानोगे इसको, तो दोनों साथ साथ में बढ़ेंगे। लेकिन अगर आप इसको अकेला होना और इसको सुखी होना मानोगे, तो अगर अकेले होना बढ़ेगा तो सुखी होना क्या होगा, घटेगा। यानी कि साथ साथ में क्या होंगे, इंक्रीज डिक्रीज होंगे। तो इसको अपन क्या बोलते हैं, पैरेलल इंक्रीज और पैरेलल डिक्रीज। जब जो चीजें क्या चले साथ साथ में आगे बढ़े या साथ साथ में पीछे हटे। आपको समझ में आ गया। तो इनको बनाने का एक कॉन्सेप्ट होता है, एक तरीका होता है, वो आपको याद रखना है। याद क्या रखना है, देखो द, द के साथ में कंपैरेटिव डिग्री, ठीक है, उसके बाद आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के बाद वर्ब ऐड कर सकते हो, ठीक है, और फिर कमा लगाकर आगे का जो पार्ट बनता है, दूसरा जो क्लॉज बनता है वो भी सेम तरीके से बनता है, द, द के साथ कंपैरेटिव और कंपैरेटिव के साथ यहाँ भी सब्जेक्ट या वी वन जो भी है वो यहाँ पर आ सकता है। बेसिकली ये चीज मेन है, द प्लस कंपैरेटिव और द प्लस कंपैरेटिव, ठीक है। एग्जाम्पल देखो, the more you practice, the more you practice the more you learn. देखो द के साथ कंपैरेटिव, द के साथ कंपैरेटिव, ठीक है। द मोर यू प्रैक्टिस, कि तुम जितना ज्यादा प्रैक्टिस करते हो द मोर यू लर्न, उतना तुम सीखते हो। इसका मतलब क्या हो रहा है कि प्रैक्टिस करना और सीखना दोनों क्या बढ़ रहे हैं, साथ साथ में बढ़ रहे हैं, तो इसको हम बोलते हैं पैरेलल इंक्रीज बोलते हैं। तो पैरेलल इंक्रीज हो रहा है तो पैरेलल इंक्रीज में ध्यान रखना द के साथ कंपैरेटिव यहाँ पर और द के साथ कंपैरेटिव यहाँ पर। एग्जाम में हो सकता है आपको ऐसे दे दे, जैसे द हायर द प्राइस, जो कि आ चुका है एग्जाम में, ठीक है, द ग्रेटेस्ट द डिमांड, इस तरीके का आपको एग्जाम्पल दे दिया जाए जो कि आ चुका है, तो आपको फट से पता लग गई गलती क्या है। The higher the price the greatest the demand, कि जितनी ज्यादा कीमत होगी, जितनी ज्यादा कीमत, जो लग्जरियस चीजें होती है ना, जो मतलब जो मतलब ब्रांडेड चीजें होती है, जैसे आप आईफोन का एग्जांपल लो, तो जितना ज्यादा उसका प्राइस होता है ना, लोगों में डिमांड भी उतनी ज्यादा होती है। मतलब इकोनॉमिक्स के रूल के रूल में ऐसा कुछ होता है, मैंने इकोनॉमिक्स उतनी पढ़ी नहीं, लेकिन मैंने सुना है कि जो ब्रांड वाली चीजें होती हैं या जो अच्छी चीजें होती हैं उनमें क्या होता है कि जैसे जैसे प्राइस बढ़ता है वैसे वैसे उनकी मांग भी बढ़ती है, घटती नहीं है। लेकिन जो लोकल चीजें होती हैं उनमें क्या होता है कि अगर आप प्राइस बढ़ा दोगे तो उनकी मांग कम हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या बोला, द हायर द प्राइस, कि मतलब जितना ज्यादा प्राइस ऊपर जाएगा ना, द ग्रेटेस्ट द डिमांड, उतना ही ज्यादा डिमांड ऊपर जाएगा। तो आपको पता है यहाँ पर आप पैरेलल इंक्रीज की बात कर रहे हो, एग्जाम्पल को पढ़कर पता लग गया। तो अगर आप पैरेलल इंक्रीज की बात कर रहे हो तो मैंने आपको क्या बताया कि द के साथ कंपैरेटिव यहाँ पर है, द प्लस कंपैरेटिव है, तो यहाँ पर भी तो सेम चीज होना चाहिए, द और द के साथ कंपैरेटिव होना चाहिए जो कि सुपरलेटिव दे रखा है, तो ग्रेटेस्ट नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, ग्रेटर आएगा, ठीक है। तो क्या बन गया, the higher the price the greater the demand. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा पैरेलल इंक्रीज और पैरेलल डिक्रीज क्या होता है। देखो वही एग्जांपल यहाँ लिखा है, the higher the price, the higher the price the greater the demand, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। द के साथ कंपैरेटिव यहाँ और द के साथ कंपैरेटिव यहाँ, समझ में आ गया कि नहीं आया? आगे इसके और भी एग्जाम्पल हम लोग अभी पढ़ेंगे, ठीक है।
अब देखो correct use of some adjectives, कुछ एडजेक्टिव्स है जिनका आपको करेक्ट यूज पता होना चाहिए कि कहां पर हम कब लगाते हैं, वरना आप गलती कर बैठोगे, ठीक है। तो सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं सम और एनी। देखो सम और एनी, इन दोनों की हिंदी जो होती है ना लगभग एक जैसी होती है, थोड़ा कुछ या कोई, दोनों की हिंदी लगभग सेम होती है, थोड़ा कुछ या कोई। और दोनों के देखो यूज दो तरीके के हैं, यहाँ पर लिखा हुआ मैंने। आप सम और एनी इन दोनों के बाद काउंटेबल नाउन भी लगा सकते हो और अनकाउंटेबल नाउन भी लगा सकते हो। क्या बोला मैंने? सम के बाद और एनी के बाद, इन दोनों के ही बाद आप काउंटेबल नाउन भी लगा सकते हो और आप अनकाउंटेबल नाउन भी लगा सकते हो। अगर आप काउंटेबल नाउन लगा रहे हो तो वो नाउन आपका सिंगुलर भी हो सकता है और आपका प्लूरल भी हो सकता है, यानी कि काउंटेबल में दोनों हो सकता है, सिंगुलर और प्लूरल। लेकिन अगर आप अनकाउंटेबल नाउन लगा रहे हो तो वो तो हमेशा क्या रहेगा, सिंगुलर, क्योंकि आप भी जानते हो जो अनकाउंटेबल नाउन्स होते हैं उनका प्लूरल आप नहीं बना सकते, वो हमेशा सिंगुलर की फॉर्म में होते हैं, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। काउंटेबल नाउन सिंगुलर प्लूरल दोनों, और अनकाउंटेबल नाउन केवल सिंगुलर। अब एक चीज समझाता हूं, अगर देखो काउंटेबल नाउन है और अगर वो सिंगुलर है, काउंटेबल नाउन और वो सिंगुलर है, तो वहां पर मोस्ट प्रोबेबली उसकी जो हिंदी निकल कर आएगी वो क्या निकल कर आएगी, कोई, इन तीनों में से ये वाली हिंदी निकल कर आएगी। लेकिन अगर काउंटेबल है और प्लूरल है तो वहां पर मोस्ट प्रोबेबली उसकी हिंदी क्या निकल कर आएगी, थोड़ा या कुछ, थोड़ा या कुछ, ठीक है। एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। अच्छा, इन दोनों में डिफरेंस क्या है फिर? आप कहोगे सर ठीक है दोनों की हिंदी भी एक जैसी है, सर दोनों का यूज भी एक जैसा है, तो फिर फर्क क्या बचा? फर्क ये रहा, देखो, देखो some used in affirmative and interrogative sentence. आप सम को अफर्मेटिव और इंटेरोगेटिव दोनों में लगा सकते हो, लेकिन नेगेटिव में नहीं लगा सकते। आप सम को नेगेटिव सेंटेंस में यूज नहीं कर सकते, आप सम को यूज करते हो सिर्फ किसमें, अफर्मेटिव में और इंटेरोगेटिव में। लेकिन जो एनी है, इन भाई साहब को आप अफर्मेटिव में भी कर सकते हो, आप इनको नेगेटिव में भी कर सकते हो और आप इनको इंटेरोगेटिव में भी कर सकते हो। मैं आपको समझाता हूं कैसे, ठीक है। <clears throat> देखो, I have some money for you, एक एक करके एग्जांपल को ध्यान से समझाता हूं, समझना। I have some money for you, कि मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ पैसे हैं। I have some money for you, ठीक है। तो यहाँ पर देखो पहली चीज सम, सम के बाद जो नाउन है, ठीक है, ये मनी, आप मुझे बताओ कि ये काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है? तो मेरा आंसर होगा कि ये अनकाउंटेबल है। लेकिन आप में से कई बच्चे सोचेंगे कि काउंटेबल है क्योंकि इसको तो काउंट किया जा सकता है ना सर, पांच रुपए, दस रुपए, पंद्रह रुपए काउंट कर तो रहे हैं। तो जो आप काउंट कर रहे हो ना वो आप मनी काउंट नहीं कर रहे हो, उस मनी की एक यूनिट है रुपया, आप उस रुपये को काउंट कर रहे हो। मनी की अलग अलग यूनिट्स होती है ना, रुपया, डॉलर है ना, येन, युयान होता है, तो आप वो काउंट करते हो, आप मनी काउंट नहीं करते। कभी आपने ऐसा सुना दो मनी तीन मनी? नहीं ना। हाँ, अगर अलग अलग देशों की मनी की बात करो तो कई बार मनी का मनीज भी होता है एज अ नाउन, ध्यान रखना।
ये भी होता है कई बार, ठीक है, एक्सेप्शन केस में आप इसको लेके चल सकते हो, ठीक है। लेकिन मनी ऑलमोस्ट आप ये मान के चलो कि क्या होता है, सिंगुलर होता है, क्योंकि अनकाउंटेबल होता है, ठीक है। मनी क्या है, अनकाउंटेबल है। तो हाँ, मैंने क्या बताया था, अगर सम और एनी के बाद आप अनकाउंटेबल लगाते हो, एक एक चीज ध्यान से समझो, तो वो सिंगुलर होगा। तो अनकाउंटेबल है और सिंगुलर है, कोई दिक्कत नहीं। देखो सम को कहां पर यूज करते हैं, अफर्मेटिव में और इंटेरोगेटिव में। क्या सेंटेंस अफर्मेटिव है? बिल्कुल है, क्योंकि नॉट नहीं आ रहा, क्वेश्चन भी नहीं आ रहा, मतलब नॉट नहीं आ रहा, नेगेटिव नहीं है कहने का मतलब, यानी कि सेंटेंस क्या है, बिल्कुल okay, I have some money for you, ठीक है। अब आप कहोगे सर आपने बताया कि सम और एनी दोनों के दोनों अफर्मेटिव में आते हैं, तो अगर सर मैं यहां पर एनी लगा देता हूं तो वो भी ठीक होना चाहिए। कई बच्चों के मन में डाउट आ गया होगा जैसे मैंने बताया, तो मेरा जवाब होगा नहीं। देखो ये वाला जो अफर्मेटिव है ना, एनी वाला, ये ना कुछ कुछ ऐसे मतलब क्या बोलते हैं उसको, रिस्ट्रिक्टेड यूज है इसका, रिस्ट्रिक्टेड समझाता हूं कैसे। आप हमेशा नहीं लगा सकते, आप अफर्मेटिव में हमेशा एनी नहीं लगा सकते। एक एनी का एग्जांपल देखो, यहां पर मैंने लिखा है एनी की जब हिंदी सेंटेंस में ना आपको लगे सेंस में, एनी की जब भी हिंदी आपको लगे सेंस में, कोई भी, आप जैसे कई बार बोलते हो ना कि कोई भी बुक ले आ, जैसे मतलब आप रैंडमली एक चीज को चूज करते हो कि कोई भी ले आ, ठीक है, या कोई भी आ जाओ, ठीक है, कोई भी बंदा। तो जब भी आप इस वाले सेंस में यूज करते हो ना, कोई भी, कोई सी भी बुक, कोई सा भी बंदा, इस वाली सेंस में जब आप एनी को यूज करते हो तो वहां पर आप एनी को अफर्मेटिव में यूज कर सकते हो। नॉर्मल केस के अंदर आप एनी को अफर्मेटिव में यूज नहीं कर सकते। जैसे यहां पर मैंने बोला I have some money for you, मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ पैसे, यहां पर आपको पता है कुछ वाली सेंस आ रही है, है ना, यहां पर कोई भी वाली सेंस नहीं आ रही। जैसे मैंने बोला ना सेंस क्या आनी चाहिए, कोई भी बंदा आ जाओ, है ना, या कोई भी बंदा जो पहले आता है उसको इनाम मिलेगा। तो जब कोई भी वाली सेंस आ रही हो, कोई भी, तब आप एनी को अफर्मेटिव में लगाओगे, अदरवाइज एनी कभी भी अफर्मेटिव में नहीं आता। समझ में आ गया मैंने क्या लिखा, अफर्मेटिव का यहाँ पर रिस्ट्रिक्टेड यूज है। यहां पर मैंने क्या बोला, एनी क्यों नहीं आएगा, क्योंकि यहां पर सेंस कोई भी नहीं है। यहां पर सेंस क्या है, कुछ या थोड़ा, कि I have some money for you, मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ पैसे हैं, तो यहाँ पर कुछ या थोड़ा वाली सेंस आ रही है, तो यहाँ पर आप एनी लगाओगे तो वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जरा इस वाले एग्जाम्पल को देखो, any person who comes in the store today, कि कोई भी व्यक्ति जो आज दुकान में आता है is eligible for the discount, वो डिस्काउंट के लिए एलिजिबल है, कि कोई भी आ जाए। अब इसका मतलब समझे कि कोई भी का मतलब है कि भाई दुनिया में जहान में इतने सारे लोग हैं, कॉलोनी में इतने सारे लोग हैं, उनमें से कोई भी, मतलब जब आप बहुत सारों में से ना किसी एक की बात कर रहे हो तो कि कोई भी का मतलब मैंने कोई क्राइटेरिया नहीं रखा, मतलब कोई भी। तो मैंने क्या बताया, जब वो कोई भी वाली सेंस आ जाए तो वहां पर आप एनी को अफर्मेटिव में यूज कर सकते हो। जैसे यहां पर देखो अफर्मेटिव ही तो आई है, any person who comes in the store today is eligible for the discount, तो यहां पर एनी बिल्कुल क्या है, करेक्ट है। आपको समझ में आया कि नहीं आया? बोलो, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? जल जल्दी से बताओ मुझे। आ गया कि यहां पर एनी नहीं लगाया मैंने, लेकिन यहां पर लगा दिया, जबकि दोनों अफर्मेटिव है। क्यों लगाया, क्यों नहीं लगाया, या आपको मैंने समझा दिया। देखो, some boys have been waiting for you since morning. Some boys, देखो यहां पर भी सम है, सम के बाद जो नाउन है वो आपको पता है क्या है, काउंटेबल है, काउंटेबल है ना।
बॉयज तो आपको पता है ना, काउंटेबल काउंट कर सकते हैं ना भैया। तो मैंने क्या बताया, काउंटेबल जो है आपका सिंगुलर प्लूरल दोनों हो सकता है। तो यहाँ पर देखो क्या है, प्लूरल है। तो मैंने क्या बताया था, अगर प्लूरल हो तो हिंदी क्या निकलती है, थोड़ा या कुछ, और अगर सिंगुलर हो तो हिंदी क्या निकलती है, कोई। तो यहाँ पर प्लूरल है तो मीनिंग क्या निकलेगा, कुछ। तो some boys have been waiting for you since morning, कि कुछ लड़के आपका सुबह से क्या कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं। सम बॉय, देखो यहाँ पर सम के बाद बॉयज है, यहाँ पर सम के बाद बॉय है। कुछ बच्चे क्या करेंगे, गलत समझ लेंगे कि नहीं यार सम के बाद तो प्लूरल आता है। मैंने क्या बताया, काउंटेबल नाउन जो है ना वो सिंगुलर प्लूरल दोनों आ सकता है। अगर सिंगुलर है तो मीनिंग क्या निकल जाएगी, कोई। अगर प्लूरल है तो मीनिंग क्या निकलेगी, थोड़ा या कुछ। अब यहाँ पर सिंगुलर है तो मीनिंग क्या निकलेगी, कोई, कुछ नहीं, कोई। Some boy has been waiting for you since morning. Some boy मतलब कोई लड़का, मतलब कोई यहाँ पर अननोन है, मुझे नहीं पता कौन है, इंडेफिनेट है यहाँ पर आप कह सकते हो, ठीक है, कि सम बॉय कोई लड़का है, some boy has been waiting for you since morning, कि भाई कोई एक लड़का है जो तुम्हारा सुबह से वेट करा। तो यहाँ पर सम का मतलब है कोई, जिसके बारे में पर्टिकुलरली हमें नहीं पता, इंडेफिनेट है बेसिकली, वो अनिश्चित है वो। आपको समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी से बताओ मुझे, ठीक है। और अगर आपको पता है ये सिंगुलर है तो ये सारी चीजें भी सिंगुलर होंगी, अगर ये प्लूरल है तो ये भी क्या होगा, प्लूरल होगा, ठीक है। समझ में आ गया। ये मैंने तीन एग्जाम्पल आपको दिए सम के, तीनों देख लो अफर्मेटिव है, ठीक है, क्योंकि सम का यूज हम अफर्मेटिव में या फिर इंटेरोगेटिव में करते हैं, नेगेटिव में नहीं करते। I don't have any problem with this, कि मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेंटेंस क्या है आपका, नेगेटिव है, तो देखो नेगेटिव में क्या लगाया मैंने, एनी। देखो नेगेटिव है ना, तो नेगेटिव में क्या लगाया, any. I don't have any problem with this, तो देखो एनी के बाद यहाँ पर जो नाउन लगाया मैंने वो क्या लगाया मैंने, singular. I don't have any problem with this. तो मैंने क्या बताया भाई, जो काउंटेबल नाउन है, प्रॉब्लम एक काउंटेबल नाउन है, प्रॉब्लम को आप काउंट कर सकते हो ना, तो वो काउंटेबल नाउन क्या हो सकता है, सिंगुलर भी और प्लूरल भी। तो देखो यहाँ पर सिंगुलर है, प्रॉब्लम है ना, तो मैंने क्या बताया, मीनिंग क्या बनेगी, कोई। तो देखो मीनिंग वही है, I don't have any problem with this, कि मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। Do you have any problem if I sit there. अच्छा, आपके मन में एक और सवाल आ रहा होगा, ये अफर्मेटिव वाला तो मैंने डाउट क्लियर कर दिया, ठीक है, कि अफर्मेटिव में हमेशा सम आता है, लेकिन कभी-कभी क्या आता है, एनी भी आ जाता है। कब मैंने आपको बता दिया, जब मीनिंग क्या निकल रही हो, कोई भी। जब आप ऐसे बोलते हो ना कोई भी आ जाओ या कोई भी ले आओ, होता है ना कोई भी वाला, तो ऐसे सेंस में आप एनी लगा देते हो, ठीक है, वरना हमेशा क्या आता है, सम आता है। अब आपके दिमाग में एक और चीज चल रही होगी कि सर इंटेरोगेटिव में भी दोनों है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको पहले थोड़ा सा इरेज करते हैं, कुछ ज्यादा ही रायता फैल गया इस पे, ठीक है। देखो आपके दिमाग में सवाल ये आ रहा होगा कि सर यहाँ पर आपने लिखा कि इंटेरोगेटिव सेंटेंस के अंदर सम आ सकता है और यहाँ पर आपने लिखा इंटेरोगेटिव में एनी आ सकता है, तो सर हम तो डाउट में आ गए कि कब सम लगाए कब एनी लगाए। देखो अगर आपने कोई क्वेश्चन पूछा और क्वेश्चन का आंसर अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो किसमें, यस में, तो आप वहां पर क्या लगाओ, सम, क्योंकि सम अफर्मेटिव में लगाते हैं, अफर्मेटिव का मतलब हाँ। और अगर आपने किसी से क्वेश्चन पूछा और आंसर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो नो में, या फिर आप पता नहीं आपको क्या आंसर आएगा सामने से, आप क्या हो, डाउट में हो, जब भी आप डाउट में हो तो आप क्या लगा दो, एनी लगा दो। बस सिंपल सा फंडा कि अगर आपको उम्मीद है कि सामने से आंसर हाँ में आने वाला है तो आप सम लगा दो, अगर आपको लग रहा है कि नो में आएगा, डाउट में हो, तो आप एनी लगा दो, ठीक है।
अब आपके मन में एक और सवाल आएगा कि सर मान लो हमने सम लगा दिया, ठीक है, हमने सोचा था यस में आंसर आएगा, हमने सम लगा दिया और सामने से आंसर नो में आ गया, तो तुम्हारी प्रॉब्लम नहीं है भाई, तुम्हें अपना सेंटेंस फ्रेम करना था, तुमने अपना सेंटेंस फ्रेम कर दिया सम लगा के। सामने वाले का क्या आंसर है वो उस पर डिपेंड करता है ना, तुम्हें अपना सेंटेंस फ्रेम करना है तो तुमने फ्रेम कर दिया ग्रामर के रूल के हिसाब से, सामने वाले का आंसर है तो तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। वो तुम्हारा प्रोसेस था सोचने का कि तुमने यस या नो सोचा दिमाग में, ठीक है। आगे देखो, I don't have any problem, negative में एनी लगा दिया। Do you have any problem if I sit here, do you have any problem if I sit here, क्या तुम्हें कोई प्रॉब्लम है अगर मैं यहाँ बैठ जाता हूँ? देखो सेंटेंस क्या इंटेरोगेटिव है, ये भी इंटेरोगेटिव है, देखो पहले इस वाले को देखो, do you have any problem if I sit here, क्या तुम्हें कोई problem, any problem, any problem, देखो एनी के बाद सिंगुलर काउंटेबल नाउन, मतलब हिंदी क्या बनेगी कोई, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एनी लगाया इंटेरोगेटिव में, ठीक है। अब मेरा सवाल आपसे ये क्या मैं यहाँ पर सम लगा सकता हूँ, क्योंकि इंटेरोगेटिव में तो सम भी आता है एनी भी आता है। मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या मैं यहाँ पर सम लगा सकता हूँ, जल्दी से बताओ मुझे आंसर करके। अगर मैं बोलता do you have some problem if I sit here, तो मेरा आंसर होता कि वो भी ठीक है, ठीक है। ठीक क्यों है? क्योंकि देखो अगर मान के चलो डिपेंड करता है कि भाई सिचुएशन क्या है। अगर मान लो मेरे साथ में मेरा दोस्त बैठा है, ठीक है, और मुझे पता है कि मैं अगर उससे पूछूँगा कि मैं यहाँ बैठ जाऊँ तो मुझे मना नहीं करेगा, तो मैं क्या बोलूंगा, do you have any problem, do you have some problem if I sit here, ठीक है। लेकिन नॉर्मल केसेस में क्या होता है, अपने फ्रेंड के लिए या अपने किसी नोन के लिए आप ये बोलोगे ही नहीं कि do you have any problem. ये भी सोचो आप, थोड़ा सा दिमाग लगाओ कि अगर आपका कोई दोस्त है या अगर आपका कोई वो है रिलेटिव है, तो उसके लिए आप बोलोगे नहीं do you have any problem. हाँ, आउट ऑफ एटिकेट्स, शिष्टाचार के लिए आप बोल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए मैंने बताया कि एनी लगाओगे तो भी ठीक है और सम लगाओगे तो भी इनकेस वो क्या है, ठीक है। तो do you have some problem if I sit here, लेकिन ऑलमोस्ट केसेस के अंदर यहाँ पर क्या आएगा, एनी ही आता है, ठीक है। सम भी लगा सकते हो, लेकिन यहाँ पर ऑलमोस्ट केस के अंदर क्या आता है, एनी आता है। Do you have any problem if I sit here, क्योंकि ऐसे में आपको जवाब नहीं पता कि सामने से हाँ आएगा ना आएगा, आप ये मान के चल सकते हो, ठीक है। एनी क्यों आता है बता दिया मैंने, क्योंकि ऐसे केस में ज्यादातर हम ये मान के चलते हैं, क्योंकि देखो बहुत कम केसेस होंगे जब आप आउट ऑफ एटिकेट आप किसी से पूछोगे कि क्या मैं यहाँ पर बैठ सकता हूँ। नॉर्मल जब आप किसी को बोलते हो do you have any, do you have any problem, तो नॉर्मल आप ये देख के चलो कि भाई 90% चांस है कि वो कोई अननोन व्यक्ति होगा और 10% चांस है कि वो आपका फैमिली मेंबर या फिर जो भी आपका दोस्त वगैरह वो हो सकता है, ठीक है। कहने का मतलब ये है। तो 90% वाले के साथ अपन जाएंगे, तो इसलिए ज्यादातर चांसेस यहाँ पर किसके होते हैं, एनी के होते हैं, क्योंकि अपने को नहीं पता कि सामने वाला हाँ बोलेगा या ना बोलेगा, अपन किसमें डाउट में है। समझ में आया? Do you have some food for me, क्या तुम्हारे पास मेरे लिए कुछ खाना है, do you have some food. यहाँ पर देखो इंटेरोगेटिव मैंने सम लगाया। अब मैं आपसे पूछता हूँ वही बात, क्या मैं यहाँ पर एनी लगा सकता हूँ? तो आपका आंसर होगा बिल्कुल लगा सकता हूँ, क्योंकि देखो ना मैंने बोला do you have some food for me, अगर ये बात मैं अपने पेरेंट्स से पूछता हूँ do you have some food for me, तो जाहिर सी बात है आंसर हाँ में आएगा, ज्यादा चांसेस हाँ में आने के हैं, मतलब मेरे हिसाब से। तो मैं अपने सेंटेंस को फ्रेम करूंगा सम लगा के, क्योंकि मुझे एक्सपेक्टेशन किसमें है, यस में। अगर मैं किसी अननोन व्यक्ति से मांग रहा हूँ रोड पे, मेरे पास खाने के लिए नहीं है, मैं मांग रहा हूँ कि क्या आपके पास मेरे लिए कुछ खाना है, तो अब मुझे नहीं पता कि वो हाँ करेगा ना करेगा, हो सकता ना कर दे, तो वहां मैं डाउट में चला गया, तो वहां पर मैं क्या बोलूंगा, एनी, तो मैं क्या बोलूंगा, do you have any food for me, तो अगर आप अननोन से जाके मांग रहे हो तो आप क्या बोलोगे, do you have any food for me, ठीक है। लेकिन अगर आप किसी नोन से, फ्रेंड से या पेरेंट्स से बोलो तो क्या बोलोगे, do you have some food for me. I hope आपको समझ में आ गया कि इंटेरोगेटिव में सम और एनी का इतना ज्यादा कोई डिफरेंस होता नहीं है। मेन डिफरेंस किसमें होता है, अफर्मेटिव और नेगेटिव में, ठीक है, क्योंकि अफर्मेटिव में आता है सम और नेगेटिव में क्या आता है एनी। और ये केस मैंने आपको बता ही दिया कि केवल एक ही केस है जब अफर्मेटिव में भी एनी लगा सकते हो, वो केस ये रहा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, कि नहीं आया समझ में। मुझे इसके बारे में खास करके आप बताना कमेंट करके, इस वाले पोर्शन के बारे में, सम और एनी के बारे में जो मैंने आपको समझाया वो आपको समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है। थोड़ा ज्यादा एक्सप्लेन किया मैंने क्योंकि मेरी ऑफलाइन क्लास के अंदर भी मैं इन चीजों को ऐसे एक्सप्लेन करता हूँ, तो मेरी आदत ऐसी है कि मैं जब तक डिटेल में चीजों को ना बता दूं तब तक मेरा आगे बढ़ने का मन नहीं करता, चाहे थोड़ा सा टाइम लग जाए, ठीक है, लेकिन डिटेल में चीजें पता होंगी तो आपको आगे कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। समझ में आ गया, ठीक है। इसके बारे में मुझे बताना कि आपको समझ में आया या नहीं आया। आगे बढ़े, few, a few, the few, little, a little, the little, इनको समझ लेते हैं, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। देखो few, a few, the few, इन तीनों में कॉमन क्या है पहले वो देख लो। देखो यहाँ पर कॉमन लिंक क्या है तीनों में, कि इन तीनों के बाद आप हमेशा क्या लगाते हो, इसको भी खींच दो यहाँ पर, इन तीनों के बाद आप हमेशा क्या लगाते हो, प्लूरल काउंटेबल नाउन। ध्यान रखना कि फ्यू हो, अ फ्यू हो या द फ्यू हो, इनके बाद हमेशा आप क्या लगाओगे, प्लूरल काउंटेबल नाउन्स। अनकाउंटेबल नहीं आएगा, काउंटेबल आएगा, और काउंटेबल हमेशा क्या आएगा, प्लूरल आएगा, सिंगुलर नहीं आएगा। याद रख लोगे। देखो फ्यू की मीनिंग क्या होती है, फ्यू का मतलब होता है गिने चुने। गिने चुने का मतलब क्या होता है, बेसिकली आप ये कह सकते हो सीधा सीधा ना के बराबर, मतलब कोई चीज इतनी कम है कि वो ना के बराबर है, ठीक है। लिखा है ना देखो बहुत से नहीं, मतलब ना के बराबर चीजें। अ फ्यू का मतलब होता है किसी की, किसी भी चीज की या इंसान की थोड़ी सी संख्या या कुछ कह सकते हो, ठीक है। अ फ्यू तो मतलब फ्यू तो बिल्कुल हो गया ना के बराबर, और अ फ्यू हो गया कुछ कि थोड़ा, ना तो बहुत ज्यादा ना बहुत कम, थोड़ा, ठीक है। और द फ्यू का मतलब होता है थोड़े से या गिने चुने या बहुत से नहीं, मतलब वही जो फ्यू है ना वही द फ्यू है, जो फ्यू है वही द फ्यू है, लेकिन इसका जो यूज है ना वो डेफिनेट यूज है। डेफिनेट यूज क्या है मैं अभी आपको समझाऊँगा विद एग्जाम्पल, ठीक है। ऐसे देखो little, a little, the little, इन तीनों में कॉमन लिंक क्या है, तीनों में कॉमन लिंक है कि तीनों के बाद क्या लगाते हैं, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन। देखो फर्क क्या है इन तीनों के साथ, few, a few, the few, इनके साथ क्या लगाते हैं अपन, काउंटेबल नाउन लगाते हैं, लेकिन इनके साथ अपन क्या लगाते हैं, अनकाउंटेबल लगाते हैं, ठीक है। और काउंटेबल है तो प्लूरल, और अनकाउंटेबल तो आपको पता है हमेशा एनी केस आपको पता है क्या लगाते हैं, सिंगुलर ही लगाते हैं। एग्जाम्पल के देखो मीनिंग इसकी भी सेम है, जो मीनिंग फ्यू की होती है वो मीनिंग आपकी लिटिल की होती है, जो मीनिंग अ फ्यू की होती है वो अ लिटिल की होती है, और जो द फ्यू की होती है वही क्या होती है आपकी द लिटिल की होती है, ठीक है। इसका भी देखो क्या है, डेफिनेट यूज है।
बताता हूँ, समझाता हूँ, एक्सप्लेन करता हूँ, ध्यान से समझो। जैसे few of his stories are true, few of his stories are true, few, यहाँ पर सिर्फ मैंने क्या लगाया, फ्यू लगाया मैंने, तो फ्यू का मतलब क्या है, गिने चुने, यानी कि ना के बराबर। फ्यू ऑफ हिज स्टोरीज, कि उसकी जो स्टोरीज होती है ना उसमें से गिने चुने होते हैं, यानी कि ना के बराबर होते हैं, जो क्या होते हैं, सच होते हैं। यानी कि अगर वो तुम्हें हजार कहानियाँ सुनाएगा ना तो हजार में से मान के चलो दो या तीन ही है जो सच होंगे, बाकी सारे के सारे क्या होंगे, झूठ होंगे। तो ना के बराबर, दो तीन तो क्या है, ना के बराबर होंगे, ठीक है। अगला देखो, I know a few, यहाँ पर क्या आ रहा है, a few, I know a few people. देखो प्लूरल नाउन, मैंने कहा ना सबके बाद क्या आएगा, प्लूरल काउंटेबल नाउन। तो देखो प्लूरल काउंटेबल नाउन है। I know a few people, मैं कुछ लोगों को जानता हूँ, who can help you in this matter, मैं कुछ लोगों को जानता हूँ जो इस मैटर में तुम्हारी मदद कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर फ्यू लगा देता, I know few people who can help you in this matter, तो आप कहते बताओ सही है गलत है। I know few people, तो आप कहते गलत है। अगर मैं किसी को बोल रहा हूँ कि मैं कुछ लोग, मैं यही तो बोलूँगा ना कि मैं कुछ लोगों को जानता हूँ जो तुम्हारी मदद कर सकते हैं, कुछ लोगों को जानता हूँ, मैं किसी को ये तो नहीं बोलूँगा कि मैं ना के बराबर लोगों को जानता हूँ जो तुम्हारी मदद कर सकते हैं। भाई अगर मैं ना के बराबर लोगों को ही जानता हूँ तो मैं बात बोलूँगा ही क्यों, सोचने वाली बात है। अगर मैं ना के बराबर लोगों को जानता हूँ तो ये बात मैं बोलूँगा ही नहीं कि मैं ना के बराबर लोगों को जानता हूँ जो तुम्हारी मदद कर सकते हो, ठीक है। या फिर मैं क्या बोलूँगा, मैं, मैं ऐसे किसी इंसान को नहीं जानता जो तुम्हारी मदद कर सके, या तो मैं ये बोलूँगा, ठीक है। तो इसीलिए मैंने क्या बोला, यहाँ पर क्या लगाओगे आप, अ फ्यू, क्योंकि आप ये बोलोगे मैं ऐसे कुछ लोगों को जानता हूँ, कुछ लोगों को जो तुम्हारी मदद कर सकते हैं, ज्यादा नहीं कुछ ही लोग हैं, तो कुछ का मतलब क्या होता है, अ फ्यू। तो I know a few people who can help you in this matter, ठीक है। She has read, उसने पढ़ ली है, the few books, यहाँ पर देखो the few आ रहा है, she has read the few books I gave to her, उसने वो कुछ किताबें पढ़ ली हैं। देखो the few का मतलब भी क्या होता है, थोड़ी सी या कुछ, ठीक है। She has read the few books I gave to her, कि वो कुछ किताबें जो मैंने उसे दी थी उसने वो पढ़ ली हैं। अब देखो यहाँ पर the few लगाए तो आपको पता है कि दोनों की मीनिंग सेम है, इसका मतलब भी क्या है, गिने चुने या बहुत से नहीं, और इसका मतलब भी क्या है, गिने चुने बहुत से नहीं, लेकिन इसका यूज क्या है, डेफिनेट है। देखो डेफिनेट यूज का मतलब क्या होता है, यहाँ पर मैं स्पेसिफिक किसी किताब की बात कर रहा हूँ, ठीक है, स्पेसिफिक बुक के बारे में, रैंडम किसी के बारे में बात नहीं कर रहा, एक स्पेसिफिक बुक है जो मैंने उसे दी थी, ठीक है, कि उसने वो कुछ किताबें पढ़ ली हैं जो मैंने उसे दी थी। तो यहाँ पर एक एक्स्ट्रा क्लॉज आपको मिल जाता है जो क्या करेगा, इसको डिफाइन करेगा, इसको डिफाइन करेगा, इसको हम बोलते हैं डेफिनेट यूज। ये ध्यान से सुनो, जब आप the few को लगाते हो या the little को लगाते हो तो वो डेफिनेट यूज में कहला, डेफिनेट यूज होता है उसका। डेफिनेट यूज का मतलब होता है कि कोई एक एक्स्ट्रा क्लॉज ऐसा होगा जो क्या कर रहा होगा, इसको डिफाइन कर रहा होगा कि she has read the few books, उसने वो कुछ किताबें पढ़ ली हैं, I gave to her, जो मैंने उसे दी थी, यानी कि जो कुछ किताबें मैंने उसे दी थी उसने वो पढ़ ली है। समझ में आया? अब यहाँ पर अगर मैं आपसे कहता अ फ्यू लगाओ, she has read a few books I gave to her, तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि आपको भी पता है कि आप डेफिनेट यूज कर रहे हो, आप डिफाइन कर रहे हो कि भाई वो किताबें जो मैंने दी थी, डेफिनेट यूज कर रहे हो ना, तो डेफिनेट यूज जब आप करते हो तो हमेशा क्या लगाते हो, अ फ्यू लगाते हो। वहाँ पर ना तो आप फ्यू लगाते हो, वहाँ पर ना तो आप अ फ्यू लगाते हो, वहाँ पर क्या लगाते हो, the few. ऐसे ही वहाँ पर ना तो आप लिटिल लगाते ना अ लिटिल लगाते, वहाँ पर आप क्या लगाते हो, the little लगाते हो, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा।
I can't make tea for you, मैं तुम्हारे लिए चाय नहीं बना सकता, as there is little, little milk. देखो लिटिल के बाद अ लिटिल के बाद द लिटिल के बाद सिंगुलर काउंट अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है, बिल्कुल ठीक है, अनकाउंटेबल सिंगुलर है। There is little milk, little का मतलब क्या होता है, वही ना के बराबर, ना के बराबर। There is little milk in the refrigerator, बिल्कुल बात सही है कि भाई मैं तुम्हारे लिए चाय इसलिए तो नहीं बना पा रहा ना क्योंकि दूध क्या है, बिल्कुल ना के बराबर है। अगर मैं बोल दूँ अ लिटिल, अब देखो मीनिंग क्या जा रही है, मैं तुम्हारे लिए चाय नहीं बना सकता क्योंकि फ्रिज में जो है ना थोड़ा सा दूध बचा है, थोड़ा सा ही दूध है, क्योंकि अ लिटिल का मतलब थोड़ा सा होता है। अरे भैया अगर थोड़ा सा है तो बना दे, वो तो मीनिंग ही बिल्कुल, तो इसका मतलब तुम बदतमीजी कर रहे हो सामने वाले से कि मैं तुम्हारे लिए चाय नहीं बना सकता क्योंकि फ्रिज में थोड़ा सा ही दूध बचा है, इसका मतलब तुम उनका अपमान कर रहे हो ना, तो सेंस तो कुछ जा ही नहीं रही यहाँ पर। आप ये बात कब बोलते हो मैं तुम्हारे लिए चाय नहीं बना सकता, आपको पता है आप कब बोलोगे, जब आप ये बोलोगे कि भाई ना के बराबर दूध है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, लिटिल आएगा, क्योंकि लिटिल का मतलब क्या है, ना के बराबर। They have a little money for their, for their trip, कि उनके ट्रिप के लिए ना उनके पास क्या है, लिटिल, अ लिटिल मनी मतलब थोड़े से पैसे, ठीक है। लिटिल भी लगा सकते थे यहाँ पर आप, लिटिल का मतलब भाई ना के बराबर पैसे। They have little money for their trip, कि उनके पास ट्रिप के लिए क्या है, ना के बराबर पैसे। तो लिटिल भी यहाँ पर ठीक जाता और अ लिटिल भी यहाँ पर क्या है, ठीक है, बस दोनों की सेंस जो है वो क्या हो जाएगी, बदल जाएगी, ठीक है। आया समझ में? लेकिन अगर आप एक थोड़ा सेंसिबल वे में सोचोगे तो यहाँ पर आप अ लिटिल ही लगाओगे। अगर मैं आपसे पहली बार पूछूँ कि लिटिल आएगा अ लिटिल आएगा, देखो कई चीजें होती हैं आपके सेंस पे भी डिपेंड करती हैं। कोई भी आपको इंग्लिश में सब कुछ नहीं रटवा सकता, आपको सब कुछ नहीं पढ़ा सकता। इंग्लिश एक लैंग्वेज है और लैंग्वेज में जब तक आपकी वो सेंस, वो जब तक आपकी कहते हैं ना क्या बोलते हैं, कॉमन सेंस जब तक पैदा नहीं होगा, बेसिक अंडरस्टैंडिंग जब तक पैदा नहीं होगी कि यार नहीं ये ठीक लग रहा है गलत लग रहा है, ऐसी वाली बेसिक अंडरस्टैंडिंग, तब तक आपको इंग्लिश करने में मजा ही नहीं आएगा। रट रट के कितना ही कर लोगे, कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो they have a little money for their trip, कि उनके पास उनके ट्रिप के लिए थोड़े से पैसे हैं, तो थोड़े से वाली सेंस ज्यादा अच्छी जा रही है, ना के बराबर पैसे वाली सेंस ज्यादा अच्छी जा नहीं रही, तो यहाँ पर क्या लगाएँगे, अ लिटिल मनी, ठीक है। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया, few a few the few, little a little और द लिटिल। सर्टेन, सर्टेन का मतलब होता है निश्चित या कुछ, और असर्टेन का मतलब भी क्या होता है, एक निश्चित। डिफरेंस क्या है, used with plural countable noun. Certain के बाद काउंटेबल नाउन आएगा, वो भी क्या आएगा, प्लूरल, और असर्टेन के बाद भी काउंटेबल नाउन क्या आएगा, लेकिन वो क्या आएगा, सिंगुलर, क्योंकि अ लगा है। ऐसे याद रख सकते हो आप। जैसे a certain person told me, एक निश्चित व्यक्ति ने मुझे बताया, किसी व्यक्ति ने, या फिर किसी व्यक्ति ने भी बोल सकते हो आप। A certain person told me, मुझे किसी एक व्यक्ति ने बताया that today is your birthday, कि आज तुम्हारा क्या है, बर्थडे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, असर्टेन है, तो असर्टेन के बाद नाउन क्या है, सिंगुलर। सर्टेन, अब केवल अगर सर्टेन है तो केवल सर्टेन के बाद नाउन क्या होगा, प्लूरल होगा, काउंटेबल होगा और प्लूरल होगा। सर्टेन बॉयज टोल्ड मी, कुछ लड़कों ने मुझे बताया दैट टुडे इज योर बर्थडे, कि आज तुम्हारा बर्थडे, ठीक है। ऐसे ही होगा, एक होता है अ लॉट ऑफ, एक होता है लॉट्स ऑफ, दोनों सेम होते हैं, दोनों की मीनिंग क्या होती है, बहुत सारे या बहुत से, ठीक है। अ लॉट ऑफ, अगर अ बोल रहे हो तो लॉट ऑफ, और अगर अ नहीं लगा रहे तो लॉट में एस लग जाएगा, क्या बन जाएगा, लॉट्स ऑफ, ठीक है। देखो used with singular uncountable noun, इन दोनों को आप अनकाउंटेबल नाउन के साथ भी लगा सकते हो और आप इनको काउंटेबल नाउन के साथ भी लगा सकते हो। फर्क क्या है, अगर अनकाउंटेबल है तो आपको पता है हमेशा क्या होगा, सिंगुलर, क्योंकि अनकाउंटेबल को गिन नहीं सकते। और अगर वो काउंटेबल है तो काउंटेबल हमेशा क्या होगा यहाँ पर, प्लूरल। क्यों? क्योंकि इसकी मीनिंग क्या है, बहुत सारे, और बहुत सारे तभी होता है जब एक से क्या होता है, ज्यादा होता है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। जिनको भी समझ में नहीं आया या फिर डाउट है वो कमेंट में मुझे बताएं कि आपको क्या समझ में नहीं आया, मैं आपके सारे डाउट्स को कमेंट में सॉल्व कर दूंगा, कमेंट्स में मैं आपके आंसर दे दूंगा, ठीक है। कमेंट में पूछना आप मुझसे। आ, ये कुछ क्वेश्चंस हैं, ठीक है। आप जल्दी जल्दी क्या करो, इन क्वेश्चंस के स्क्रीनशॉट लो पहले फटाफट से, जल्दी करो क्योंकि मैं क्लास एंड करने वाला हूँ, ठीक है। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीन को पॉज कर करके स्क्रीनशॉट लेते रहो आप फटाफट से, ठीक है। मैं फटाफट से क्वेश्चंस को आगे बढ़ा रहा हूँ, आप पॉज कर करके क्या करो, स्क्रीनशॉट लेते रहो। टोटल चालीस क्वेश्चंस हैं। ये एक तरीके से आपका होमवर्क है, ये आपको पहले खुद ट्राई करना है, ठीक है। ये रहे, ये फोर्टी क्वेश्चंस हैं, ये फोर्टी क्वेश्चंस आप लोग खुद ट्राई करेंगे, इनके आंसर्स आप मुझे, अ, इनके आंसर्स मतलब आप निकालेंगे और अपने पास लिख के रखेंगे। मैं कल इनका सोल्यूशन कराऊंगा क्योंकि ये क्लास थोड़ी सी लंबी हो गई, मैंने एक्सपेक्ट किया नहीं था इतना और मुझे जाना भी है। तो कल की क्लास में मैं इन क्वेश्चंस को सॉल्व करवाऊंगा बेस्ट तरीके से और बेस्ट सोल्यूशन के साथ, और बहुत सारी चीजें आपको और भी नई नई जानने को मिलेंगी। लेकिन मेरा ये अनुमान है कि अगर आपने मेरी Adjective की चारों क्लासेस को आज को आज को इंक्लूड करके अगर आपने देख लिया है तो ये चालीस के चालीस क्वेश्चन आप कर जाओगे, ये मेरी गारंटी है अगर आपने चारों क्लासेस को देख रखा है। और ये सारे अपने आप में टॉप मोस्ट क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन हैं, तो आप इनको सॉल्व करना, अभी सॉल्व करना क्लास के बाद। लेकिन आप एक काम और कर सकते हो, आप बाकी तीनों क्लासेस को भी एक बार फिर से रिवाइज कर सकते हो और फिर उसके बाद इसको करने बैठना, आपको मजा आएगा, अंदर से ऐसी फील आएगी कि हाँ कुछ सीख रहे हैं, तो ज्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। तो आप इनको करना सॉल्व। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में, इनके सोल्यूशन के साथ में। आप अपनी कॉपी लेकर बैठना, देखना आपके कितने ठीक है कितने गलत है। तब तक आप इसी तरीके से पढ़ते रहो, ठीक है, आगे बढ़ते रहो। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।